Hello dear students, welcome to our channel iPaperclasses। तो कैसे हो आप सभी लोग? सभी को गुड मॉर्निंग, सभी को नमस्कार मेरा। और चलिए दोस्तों, तो आज मैं आपके लिए लेके आया हूं दोस्तों FCI food corporation of India, जो कि आपकी दोस्तों वैकेंसी निकली हुई है, उसी के बिहाफ पे दोस्तों मैं आपका कराने जा रहा हूं दोस्तों फेज वन का पेपर फर्स्ट, ठीक है ना, जो आपकी सभी पोस्टों के लिए होता है। यानी कि आपने मैंने आपको बता ही दिया था इसका कंप्लीट एनालिसिस, मैंने इसकी वीडियो आपके लिए अपलोड कर दी है, जाकर देख लेना स्टूडेंट्स किस तरीके से इसका रिक्रूटमेंट होगा, कितने एग्जाम होंगे स्टूडेंट्स, और क्या मतलब एग्जाम का सिलेबस है और उसकी निगेटिव मार्किंग क्या है, सब कुछ मैंने उसमें बता दिया आप सभी लोगों को, ठीक है ना। एक बार से जाके पहले तो आप सभी लोग उस वीडियो को विजिट कर लीजिए। अगर जिसने अभी नोटिफिकेशन फुल्ली रीड आउट नहीं कर पाया, समझ नहीं पाए हैं, तो वो उसी के भी पे जाके उस वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है भाई। तो सबसे पहले दोस्तों आपके लिए एक अच्छी सुबह की शुरुआत कर रहे हैं और दोस्तों आज का दिन आपका अच्छा रहे तो उसी के बिहाफ पे दोस्तों हम स्टार्ट करने जा रहे हैं आज का सेशन, जो कि आपकी स्क्रीन पर है दोस्तों फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया। इसमें दोस्तों आपकी वैकेंसी निकली है लगभग पांच हजार के लगभग, ठीक है ना, जिसमें दोस्तों आपकी काफी अच्छी वैकेंसी आई हुई है, ठीक है ना। तो इसको आप जब फॉर्म फिलअप करोगे तो वो सब कुछ होगा दोस्तों। तो जो मैं आज कराने जा रहा हूं वो फेज वन जो होगा ना दोस्तों आपका, ठीक है, फेज फर्स्ट का जो पेपर होगा जो आपका स्टूडेंट्स, मैं उसको कराने जा रहा हूं आज आपका, ठीक है भाई। और इसका जो पेपर है दोस्तों ये previous year paper है जो मैं लेके आया हूं आपके लिए। अभी मैं आपको बाकायदा दिखाऊंगा। पहले ऑफलाइन मोड पे होता था और अब जो हो रहा है दोस्तों ये इस साल से होगा स्टार्ट, I think ये ऑनलाइन सीबीटी मोड पे होगा, ठीक है ना। तो आप सभी लोग एकदम इसके लिए रेडी हैं और डेडिकेटेड हैं। तो इसी के भी पे दोस्तों आज हम करने जा रहे हैं इसका पहला पेपर, जो कि होगा दोस्तों आपका फेज वन का प्री, जो कि आपकी सभी पोस्टों के लिए, कौन सी दोस्तों आपकी जोन वाइज जो दोस्तों रिक्रूटमेंट है ना, उसके बिहाफ पे आप सभी लोग जो है ना इसको भर सकते हैं। आपके इसमें पांच जोन है दोस्तों, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ और दोस्तों नॉर्थ ईस्ट जोन, ठीक है ना। तो हमारे चारों डायरेक्शन वाले जोन प्लस ये वाला दोस्तों नॉर्थ ईस्ट जोन। आप अपनी आ, मतलब एक लोकेशन के हिसाब से इसको फॉर्म को फिलअप करो, ठीक है ना। मात्र पांच सौ रुपए इसकी फीस है, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है दोस्तों, ठीक है ना। और आप सभी लोग इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। इसमें दोस्तों आपकी यानी कि समझ लीजिए नॉन एग्जीक्यूटिव पोस्ट है, मतलब देखा जाए दोस्तों सिविल की भी है, इलेक्ट्रिकल की भी है, मैकेनिकल की भी है और दोस्तों और भी है जो भी है ऐसे मोस्टली, ठीक है ना। मैंने यहाँ पे लिख दिया है। और असिस्टेंट ग्रेड जो आपका दोस्तों जनरल, डिपोट और टेक्निकल। तो एजी जो एक इनिशियल फॉर्म में नाम दे रखा था, AG general, AG depot, AG technician, इसमें दोस्तों आपके मतलब एक graduation की डिग्री मांग रखी है और कुछ नहीं है, ठीक है ना। तो आप अपने एक क्वालिफिकेशन के हिसाब से इसको भर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं, ज्यादा टाइम आपका वेस्ट ना करते हुए। दोस्तों मैं आपको चाहता हूं कि टाइम यूटिलाइज हो बहुत ज्यादा। तो previous year paper है दोस्तों, फेज फर्स्ट का पेपर है, पेपर फर्स्ट है जो सभी पोस्टों के लिए अनिवार्य होता है, उस पेपर की हम बात करने जा रहे हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, जितने भी स्टूडेंट्स इस तरीके के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, वो iPaperclasses को क्या हो सकता है कि सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ज्यादा से ज्यादा अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करो दोस्तों जितना भी हो सके। और आपकी स्क्रीन पर लेके आ चुका हूँ पेपर फर्स्ट, जो पहले होता था दोस्तों ऑफलाइन मोड पे। तो आप सभी लोगों ने देख लिया होगा। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, बस एक सेकंड रुकिएगा।
ठीक है, हाँ अब ये सही हो गया। अरे ठीक है भाई, तो पेपर फर्स्ट जो है आपका स्क्रीन पर आप मैं आपको बता देने जा रहा हूं दोस्तों, क्यों पहले जो होता था ये ऑफलाइन मोड पे पेपर होता था। इस पुस्तिका को आदेश मिलने पर ही खोलें, आपने देखा भी होगा। 90 मिनट्स का पेपर, 120 क्वेश्चन है, जो कि एकदम डिटो सेम है इस बार भी। जो पहले था दोस्तों, मतलब कौन कौन सी पोस्ट कोड है वो बिल्कुल सेम है, A B C D F G H I, ठीक है ना। इस बार भी है सारी की सारी पोस्ट कोड। कौन कौन सी पोस्टों के लिए होता था दोस्तों वो आप सभी लोग को मैं दिखाने जा रहा हूं। मैं इसको थोड़ा सा हाईलाइट करने की कोशिश करूंगा, ठीक है। हम्म बिल्कुल ठीक है। तो ये जेई सिविल होगा दोस्तों इस बार, जेई इलेक्ट्रिकल है, बिल्कुल आपने देख लिया होगा, मैकेनिकल है, इंजीनियरिंग है, एजी जनरल है, डिपोट है, अकाउंट्स है, टेक्निकल है, और ये सारे के सारे। तो इन सभी पोस्टों के लिए दोस्तों एक ही पेपर होता था, जो पेपर फर्स्ट था। और ये आपका दोस्तों स्क्रीनिंग टेस्ट होगा जो आपका दे रखा है। इसमें जो आपके सब्जेक्ट क्या क्या आने वाले हैं वो भी आप सभी लोग देख लीजिएगा। इसमें दोस्तों आपका जनरल एप्टीट्यूड होगा, कंसिस्टिंग ऑफ ए रीजनिंग होगी, और दोस्तों डाटा एनालिसिस होगा, इंग्लिश के क्वेश्चन होंगे, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी के क्वेश्चन होंगे, general awareness, general intelligence, current affairs यानी कि current events and numerical ability and data DI होगा, ठीक है ना। तो ये दोस्तों आपके इसमें जो सिलेबस के भी यहाँ पे दोस्तों इनमें सब्जेक्ट है वो कौन कौन से आने वो आप सभी लोगों ने देख भी लिए होंगे जो, जो मैंने आपको बताया, ठीक है। तो ये 120 नंबर का क्वेश्चन था, 120 क्वेश्चन का पेपर है, और इस पेपर में जो आपका सब कुछ दोस्तों बाकायदा इन्होंने समझा रखा है, ठीक है ना। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है दोस्तों, मैंने इस तरीके से ले रखा है। पहले मैं हिंदी हिंदी के क्वेश्चन कराऊंगा क्योंकि इंग्लिश में इसके आंसर ठीक है, इसलिए मैंने इंग्लिश वाले शो नहीं कर रखे हैं। बट कोई नहीं, आप समझदार हो, आप समझ गए होंगे क्योंकि इंग्लिश वाला पेपर मैंने इधर तरफ कर रखा है कोने में, तो हम इस तरफ से चलेंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं सेशन को। एक बार सभी सभी लाइक कर दो, जल्दी से जल्दी लाइक कर दो, और जितने भी फ्रेंड्स अगर आप सभी लोग अपने फ्रेंड सर्कल में या फिर दोस्तों जो भी आपके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है उस पर एक शेयर कर दीजिए, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, एवरेस्ट पर्वत पर शिखर, ये जो आपका मतलब एवरेस्ट पर्वत है दोस्तों, हमारा माउंट एवरेस्ट है, उस शिखर पर चढ़ने वाली पहली महिला कौन थी, ठीक है ना। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया हुआ है, ये क्वेश्चन वो है जो दोस्तों आपके एग्जाम में पूछे हुए हैं, ठीक है ना। ये आई थिंक 2015 से लेकर 2018 तक के जितने भी एग्जाम है दोस्तों मैं कराने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा, ठीक है। बट कोई नहीं, सबसे पहला आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट जो आपका दोस्तों पर्वत है उस शिखर पर चढ़ने वाली पहली महिला कौन थी? मैरी जोस पेरेक या फिर फ्लोरेंस जेनको टेबी या फिर दोस्तों जैकी जॉयनर करसी। तो इसका तो बहुत इजी सा आंसर आप सभी लोगों को पता है जो दोस्तों स्टडी कर रहा है जनरल अवेयरनेस की, ठीक है ना, जैनको टेबी की, ठीक है ना। मतलब देखा है दोस्तों तो ये थी वो महिला जो सबसे पहले किस पे चढ़ी थी, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ी थी। अब माउंट एवरेस्ट की बात कर लेते हैं दोस्तों, इसकी हाइट कितनी है, आठ हजार आठ सौ अड़तालीस, आठ हजार आठ सौ अड़तालीस सॉरी, ठीक है, मैं आपको बता दे रहा हूँ। अरे यार कोई नहीं, चलो आठ हजार आठ सौ अड़तालीस पॉइंट छियासी मीटर, ठीक है ना। जो आपकी दोस्तों नई इंप्रूव हुई हाइट इसकी वो बता दे रहा हूँ साथ के साथ में। और पहली महिला दोस्तों भारतीय थी, क्या नाम था उनका, या आप, आप मुझे बताओ जल्दी से कमेंट्स करके कि सर ये था, ठीक है ना। उनका नाम था दोस्तों बछेंद्री पाल, ठीक है। और दोस्तों मैं आपको बताऊँ ये उत्तराखंड से बिलोंग करती हैं, ठीक है।
और साथ ही में दोस्तों सबसे पहले जो माउंट एवरेस्ट पे चढ़ने वाले दो व्यक्ति थे वो कौन कौन से थे दोस्तों? यानी कि शेरपा तेंजिंग नोर्गे, शेरपा ऐसी कुछ करके, शेरपा तेंजिंग नोर्गे, ठीक है, मैं आपको बता दे रहा हूँ साथ के साथ में जो जो मुझे पता है, तेंजिंग नोर्गे, ठीक है। और एक थे दोस्तों आपके कौन? शेरपा तेंजिंग नोर्गे, ठीक है। और साथ ही में दोस्तों एक कौन थे? एडमंड हिलेरी, एडमंड एडमंड ऐसी कुछ करके नाम है, बस थोड़ा सा याद कर लेना, हिलेरी, ठीक है। ये चढ़े थे दोस्तों उन्नीस सौ तिरपन में। और ये जो दोस्तों क्या नाम है, सॉरी जो आपका दोस्तों क्या नाम है, बछेंद्री पाल, ये आई थिंक 1975, ठीक है, 1975, ठीक है, पता लग गया आप सभी लोगों को। और साथ ही में दोस्तों इसको जो माउंट एवरेस्ट है नेपाल में, इसको बोलते हैं सागर माथा के नाम से, सागर माथा के नाम से। किसमें दोस्तों? नेपाल में, याद रख लेना। किसकी बात कर रहा हूँ? नेपाल की, एन लिख दे रहा हूँ नेपाल में। और साथ ही में दोस्तों तिब्बत में इसको क्या बोलते हैं? तिब्बत में, तिब्बत में इसको बोलते हैं स्टूडेंट्स, क्या बोलते हैं तिब्बत में? टी फॉर तिब्बत, तिब्बत में बोलते हैं इसको दोस्तों क्या? कमालंगमा, ऐसे कुछ बोलते हैं दोस्तों, कमालंगमा, कमालंगमा, ठीक है। ये इसके नाम है स्टूडेंट्स, ये इसके नाम है। और इस पर्वत का जो नाम है दोस्तों वो एवरेस्ट, मतलब जो पर्वत है वो सर्वेयर जो जनरल थे माउंट एवरेस्ट के नाम से ही थे, उन्होंने रखा था इसका नाम, ठीक है ना। तो कोई नहीं, तिब्बत में कमालंगमा के नाम से बोलते हैं दोस्तों, नेपाल में सागर माथा के नाम से बोलते हैं। माउंट एवरेस्ट की हाइट आठ हजार आठ सौ अड़तालीस पॉइंट छियासी मीटर है। जैनको टबैकी दोस्तों मतलब विश्व की पहली महिला थी जो दोस्तों माउंट एवरेस्ट पे चढ़ी थी। दो व्यक्ति थे दोस्तों, शेरपा तेंजिंग नोर्गे नेपाल के और दोस्तों एडमंड हिलेरी थे। ये दोस्तों ये उन्नीस सौ तिरपन में इस पर चढ़े थे। और बछेंद्री पाल भारत की पहली ऐसी महिला दोस्तों उन्नीस सौ पिछहत्तर में इस पर्वत को क्या किया दोस्तों उन्होंने, इसकी दूरी जो भी था मतलब इस पे चढ़े थे, ठीक है ना। समझ में आ गया पहला क्वेश्चन, जितना भी था मैंने आपको बताने की पूरी कोशिश की। दूसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर सेकंड में हम जा रहे हैं। तो कैसा लगा दोस्तों सेशन एक बार मुझे बता देना जबरदस्त तरीके से, एक बार हिट द लाइक कर देना बस। निम्नलिखित में से कौन सा यूरोपीय देश ऐसा है जो अटलांटिक महासागर की सीमा से जुड़ा हुआ है? कुल मिला के दोस्तों अटलांटिक महासागर जो है आपका उसकी सीमा से जुड़ा हुआ दोस्तों कौन सी ऐसी कंट्री है? तो यानी कि कुल मिला के दोस्तों आपको जो ज्योग्राफी पढ़नी है ना वो आपको पढ़नी है एकदम जबरदस्त तरीके से। आपका कौन सा कॉन्टिनेंट, कौन सा दोस्तों कंट्री, कौन सा आपका सब कंट्री, जो भी एकदम अच्छे तरीके से पढ़ना है एकदम जबरदस्त तरीके से कि कौन कौन सी बाउंड्री को क्या कर रहे हैं, टच कर रहे हैं, ठीक है ना। तो बात करें दोस्तों अटलांटिक महासागर की। सबसे पहले मैं बात करता हूं दोस्तों कितने महासागर हैं अगर देखा जाए तो मैं इसकी ट्रिक बताता हूं दोस्तों, पी ए आई एस ए, ठीक है। बोले तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, पी फोर प्रशांत महासागर क्या होता है स्टूडेंट्स, पी फोर प्रशांत महासागर, ए फोर दोस्तों आपका कौन सा है बताओ, अटलांटिक महासागर, इंडो यानी कि दोस्तों हिंद महासागर, आई फोर, ठीक है ना, ये साउथ सी, ठीक है ना, दक्षिण दक्षिण महासागर, और ये होगा दोस्तों आर्कटिक, ठीक है ना। तो पांच है, पांच में से दोस्तों आपका पी प्रशांत महासागर है दोस्तों आपका। फिर दोस्तों अटलांटिक, अटलांटिक की बात की जा रही है, अटलांटिक में दोस्तों पुर्तगाल है, ऑस्ट्रिया, रोमानिया, फिनलैंड। जो पुर्तगाल कंट्री है दोस्तों वो क्या आपके अटलांटिक महासागर से जुड़ा हुआ है, ठीक है ना। क्वेश्चन बहुत जबरदस्त आपसे पूछा हुआ था, ठीक है ना, इसका आंसर हो जाएगा पुर्तगाल, ठीक है।
आगे चलें, मैंने आपको जितने भी ऑप्शंस थे मैंने आपको बताने की कोशिश करी है। आगे चलते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। नेक्स्ट, ये जो दोस्तों आपका पेपर हुआ था उस टाइम पे मिक्स पेपर हुआ था। मिक्स पेपर में दोस्तों हम सारा कुछ बताऊंगा, बस थोड़ा सा पेशेंस रखिए, अच्छे तरीके से करते चलेंगे। तो ये समझ में आ गया दोस्तों, पैसा ट्रिक है, इसको देख लेना दोबारा क्लास को, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है ना। मैं इसको हटाता चलूँ क्योंकि क्वेश्चन करने जो मैथ्स का क्वेश्चन आएगा उसके लिए थोड़ा सा जगह तो चाहिए चाहिए भाई, ठीक है। तो स्क्रीन पर आपके क्वेश्चन है, नीचे दिए गए पाई चार्ट में चार विद्यार्थियों द्वारा प्राप्त वेद मतों की संख्या दर्शाई गई है जिन्होंने स्कूल के नेतृत्व में दोस्तों चुनाव लड़ा है, ठीक है ना। डाले गए कुल वेद मतों की संख्या 720 थी। तो चार्ट का अवलोकन करें और इस आधार पर मतलब क्वेश्चनों के आंसर देने हैं। कुल मिला के दोस्तों ये होता है हमारा कितना डिग्री होगा, 360 डिग्री। 360 डिग्री का दोस्तों जो वैल्यू दे रखी है उन्होंने 720 एक नंबर ऑफ काउंटिंग में दे रखे है, यानी कि इतने नंबर्स थे। अगर मैं एक डिग्री की बात करूं दोस्तों आ जाएगा आपके कितने, छत्तीस दूनी बहत्तर, सीधे सीधे एक डिग्री इक्वल टू टू। आगे समझ में यहाँ तक तो कुछ दिक्कत नहीं है ना भाई, नहीं होगी मेरे हिसाब से तो। चलो भाई अच्छी बात है। तो यहाँ पे क्या पूछ रखा है इन लोगों ने कि विजेता ने अपने निकटतम प्रतिद्वंदी को कितने मतों से हराया होगा। बहुत अच्छी बात है भाई, ये क्वेश्चन एकदम जबरदस्त है। जो इसमें से जीता है उसने जो है ना हारने वाले को कितने वोटों से, मतलब कितना डिफरेंस आया है। अच्छी बात है, देखिएगा मैं सबके निकाल लेता हूँ। हर्षजीत की बात कर लें, हर्षजीत कितना होगा दोस्तों, आठ दूनी सोलह, एक सौ साठ, ठीक है ना। और तेजस की बात कर लें दोस्तों साठ डिग्री यानी कि एक सौ बीस, ठीक है। शिवम की बात कर लें तो दोस्तों एक सौ बीस दूनी दो सौ चालीस, बहुत अच्छी बात है भाई, ठीक है ना। और प्रथम की बात कर लें तो दोस्तों यानी कि सौ दूनी दो सौ, बहुत आसान है, एक सौ साठ और बीस चालीस का अंतर है, ठीक है। अगर इन दोनों की बात करी जाए और इन दोनों की बात करी जाए तो बिल्कुल इनमें भी चालीस का ही अंतर है, ठीक है भाई, समझ में आ गया ना। तो कुल मिला के दोस्तों मोस्टली जो आपने मतलब एक अगर दो फ्रेंडों का कंपेयर कर रहे हैं हम दोस्तों, यानी कि किसका, अगर हम शिवम और दोस्तों प्रथम का करते हैं कंपेयर तो चालीस वोटों के अंतर से दोस्तों इन्होंने आपस में एक दूसरे को हराया होगा, ठीक है। आया समझ में? आगे चले तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, question number fourth. Question number fourth है, बहुत इजी है। इसमें क्या पूछ रखा है आपसे दोस्तों, आपके कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड क्वेश्चन है, वो मैथ का क्वेश्चन था एक, यानी कि ये मिक्स पेपर है, जिससे आपने देखा होगा दोस्तों एनटीपीसी हुआ था, यानी कि दोस्तों आपका कौन सा ग्रुप डी हो रहा है हाल ही फिलहाल में दोस्तों, ये पेपर जो मिक्स आ रहे हैं तो उसी तरीके का ये पेपर था जो उस टाइम पे हुआ था, ठीक है ना भाई। आगे सुन में तो आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, भारतीय संविधान में अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा को प्रोत्साहन देना किसमें सम्मिलित किया गया है, ठीक है। कुल मिलाकर दोस्तों डीपीएसपी की बात करी जा रही है आपके राज्य नीति निर्देशक तत्वों की, ठीक है ना। तो इसका आंसर भी दोस्तों आपका हो जाएगा क्या, भारतीय संविधान में अंतरराष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा को प्रोत्साहन देना किसमें सम्मिलित है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व में, ना कि दोस्तों आपके मौलिक कर्तव्य में, नौवीं अनुसूची से रिलेटेड है ही नहीं, ये मौलिक कर्तव्य भी नहीं है दोस्तों, संविधान की प्रस्तावना में भी नहीं है। जो आपके दोस्तों राज्य नीति निर्देशक तत्व है ये हमने कहाँ से अडॉप्ट किए हैं, ये क्वेश्चन आपको बताना है, ये कहाँ से हमने लिए गए हैं राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत या फिर तत्व डीपीएसपी, ठीक है ना। और साथ ही में दोस्तों आप सभी को बताना है कि क्या ये कानूनन तौर पर पारित किया जा सकता है, यानी कि इन पर दोस्तों कानून एक लागू किया जा सकता है, बिल्कुल कानून लागू किया जा सकता है। किस पर दोस्तों, आपके राज्य के नीति निर्देशक तत्वों पर दोस्तों। और इनका आर्टिकल कहां से लेके कहां तक होता है मैं आपको बता दे रहा हूं, छत्तीस से लेके इक्यावन तक होता है, ठीक है ना।
और बताइए दोस्तों, मैं आपको बताऊं इसके बारे में, राज्य के नीति निर्देशक तत्व की बात करा जाए तो भारत शासन अधिनियम जो आया था दोस्तों आपका 1935 वाला अधिनियम में दोस्तों आपका एक पत्र था जिसको हम कहते थे कौन सा पत्र, अनुदेशन पत्र। अनुदेशन पत्र जो था दोस्तों, ये अनुदेशन पत्र थोड़ा सा बस पढ़ना लिखने में गलत हो सकता है, बाकी जो बोल रहा हूँ एकदम सही बोल रहा हूँ, ठीक है ना। अनुदेशन पत्र था दोस्तों, उसको ऐड किया गया था भारत शासन अधिनियम 1935 वाले में दोस्तों, अनुदेशन पत्र को ऐड किया गया था। वो ऐड किया गया दोस्तों आपका 1950 में आपके संविधान में, ठीक है ना। जब संविधान में इसको ऐड किया गया था तो दोस्तों वो जो रूप लिया था वो लिया था दोस्तों डीपीएसपी का, यानी कि दोस्तों किसका, आपके राज्य नीति निर्देशक तत्व का, ठीक है। समझ में आके क्या समझाने की मैंने कोशिश करी आप सभी लोगों को, अगर समझ में आ गया दोस्तों hit the like, fastly hit the like and share the session, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, ये आपका आ गया दोस्तों रीजनिंग का क्वेश्चन है, बहुत इजी सा क्वेश्चन है, ज्यादा कुछ बड़ी बात नहीं है। आप सभी लोग इसको थोड़ा सा आप कोलैबोरेट करो किस तरीके से आप सभी लोग इसको, एक बहुत बेसिक क्वेश्चन है, बस आपको इसे आगे पीछे करना है सेट, ठीक है ना। ये समझ में आ गया दोस्तों, आगे चलें। आगे आपका दे रखा है क्वेश्चन न्यूमेरिकल को अगर ये इस तरीके से लिख सकते हैं तो पब्लिश्ड को किस तरीके से लिखेंगे। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, इसको आपको क्या करना है, इवेल्युएट करना है, बहुत एकदम आराम से करना है। देखो जरा एन और एल है ना स्टूडेंट्स, अगर मैं इसको लिखूं N U M E R I C A, मैं इसको मिटा दे रहा हूं, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है ना। न्यूमेरिकल, ठीक है ना, न्यूमेरिकल। तो दोस्तों जो एन है आपका फर्स्ट वाला लास्ट में पहुंच जा रहा है और ये वाला इधर आ जा रहा है, तो ऐसा कौन सा पी लास्ट में, बिल्कुल चार ऑप्शन अभी तो मेरे हिसाब से सही है, मैं ऑप्शन एनालिसिस करूंगा बहुत फास्ट, ठीक है ना। बाकी आगे दोस्तों इन्होंने एम यू कर दिया, यानी कि दोनों आपस में चेंज कर दिया, यानी कि यहाँ पे एम आ गया, यहाँ पे यू आ गया। तो अगर मैं दोस्तों पी पब्लिश्ड की बात करूं, P U B L I S G, तो बी इधर आ जाएगा और दोस्तों आपका यू इधर आ जाएगा, तो बी यू, बी यू कौन कौन से में है, तो ये भी खत्म और ये भी खत्म, ठीक है ना, बचे आपके दो, ठीक है। आगे देखते हैं दोस्तों आपका इसमें क्या दे रखा है, एन यू एम, ठीक है ना, L U I R, I R, sorry M U I R, ठीक है ना। हम्म, तो फर्स्ट एंड लास्ट चले तो कोई बात नहीं, हम इससे फिर एसी से बात करेंगे, इसको भी चेंज कर दिया उन्होंने, एसी कर दिया, ठीक है, बिल्कुल। लास्ट वाला हम देखेंगे ई एच, ई एच किस में हो रहा है, ई एच, ई एच इसमें हो रहा है, बस ये हो गया ऑप्शन। समझ में आया क्या करा मैंने, कुछ नहीं करा भाई, कुछ नहीं करा, बस मैंने ज्यादा करने की कोई जरूरत ही नहीं है भाई, हो गया, इजी था। इसका ऑप्शन नंबर सेकंड इसका आंसर हो जाएगा, ये जो है ये आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। कौन सा हो जाएगा स्टूडेंट आंसर, ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर टू। कैसे होगा मैंने आपको बताया, बिल्कुल इजी था। फर्स्ट वाले को लास्ट में पहुंचा दिया और लास्ट वाले को फर्स्ट में पहुंचा दिया, ठीक है ना। ये समझ में आ गया दोनों एक तो। और एंड then M और यू को दोस्तों इन्होंने क्या कर दिया है, मतलब एक उलट फेर कर दिया इनका, ए का सी कर दिया, सी का ए कर दिया, एम का यू का यू आगे पीछे कर दिया, बस ये किया है और कुछ नहीं किया है। ये पैटर्न आपको फॉलो करना है, ये तीर लगा दे रहा हूँ, समझ नहीं पा रहे होंगे मेरे हिसाब से, तो ये देखिएगा, ठीक है। इसी तरीके से आपको इसमें जाना था, मैं ऑप्शन एनालिसिस के साथ में चला गया, ये ऑप्शन मेरा कट, ये वाला कट गया था, ये वाला कट गया था, ऑप्शन नंबर बी बचा बस।
आगे क्या दे रखा है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात कर ले रहे हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स बहुत ईजी है और बहुत जबरदस्त है, जरा देखना जरा। तार्किक अनुक्रम में आंकड़ों का विन्यास क्या कहलाता है? तार्किक अनुक्रम में दोस्तों आपके, ठीक है ना, लॉजिकली तो आपका एक सीरीज होती है, उसमें जो है ना एक विन्यास करना, उनको दोस्तों सब्स्टिट्यूट करना क्या कहलाता है? वर्गीकरण कहलाता है? बिल्कुल भी नहीं कहलाता है, ठीक है ना। रिप्रोड्यूसिंग का इससे मतलब ही नहीं है, ठीक है। समराइजिंग ये भी नहीं है, सॉर्टिंग करना, ठीक है ना, सॉर्टिंग करना मतलब दोस्तों उसको अलग अलग खंडों में दोस्तों एक इंक्रीजिंग ऑर्डर में, किसमें दोस्तों आपका एक इंक्रीजिंग या फिर दोस्तों असेंडिंग ऑर्डर में उसको क्या करना, शॉर्टलाइज यानी कि शॉर्ट लिस्टेड करना, किसको दोस्तों, डाटा को, ठीक है। समझ में आया? रीजनिंग का क्वेश्चन था, अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है। आगे देखते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, क्या कह रहे हैं इसमें। Question number seven, half byte को किस नाम से जाना जाता है? Half byte, bit, byte, nibble, ठीक है ना, के बी, एम बी, ये सब चीजें कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, ठीक है। कंप्यूटर से रिलेटेड आपका इसमें क्वेश्चन आ चुका है और मैं इसका आंसर लिख दे रहा हूँ क्योंकि आप जो है ना परेशान ना हो, क्योंकि ज्यादा क्वेश्चन नंबर इसका ऑप्शन फोर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, हाफ बिट। मैं इसको थोड़ा सा आपको एक समरी बताता हूँ, देख देखिएगा जरा ध्यान से, मैं आपको जो बताने की कोशिश कर रहा हूँ। आपने देखा होगा दोस्तों, मैं केबी से एमबी में बदलते हैं, ठीक है ना। केबी से क्या होता है दोस्तों, बहुत सारी केबी मिलकर दोस्तों एक एमबी बनता है, यानी कि एक हज़ार चौबीस केबी से मिलकर क्या बनता है दोस्तों, एक एमबी। समझ में आ गया? हाँ भाई बिल्कुल आ गया होगा, ठीक है। और एक हज़ार चौबीस दोस्तों अगर बाइट्स हो, बी वाई टी ई बाइट हो, बाइट्स बोला तो सॉरी, एक हज़ार चौबीस बाइट हो तो उससे मिलकर क्या बनेगा दोस्तों आपका, क्या बताएँ बताओ, एक केबी बनता है, ठीक है। हम छोटी एक जो छोटी क्वांटिटी होती है ना, जो छोटी यूनिट होता है उसकी तरफ कन्वर्ट कर रहे हैं मैं इसको, ठीक है। और अगर दोस्तों एक हज़ार चौबीस के बी मिल जाए, क्या होगा दोस्तों, एक एमबी बन जाएगा, जो मैंने आपको बता दिया। अगर दोस्तों एक हज़ार चौबीस बाइट हो जाए तो एक केबी हो जाएगा। अगर दोस्तों आपकी बाइट से अगर मैं दोस्तों बिट्स में जाऊंगा, बाइट से अगर मैं बिट्स में जाऊंगा तो एक बाइट जो होगा ना दोस्तों वो आपको कितने के बराबर हो रहा होगा, आठ बिट के, ठीक है, आठ बिट क्या जाएगा, बहुत इजी है बिल्कुल दोस्तों। और अगर दोस्तों चार बिट की बात करी जाए तो वो आपका दोस्तों आ जाएगा किसके, चार बिट जो होगा ना दोस्तों आपका फोर बिट, वो आपके एक निबल के बराबर होगा। तो ये दोस्तों एक स्ट्रक्चर है जो मैंने आपको बताने की कोशिश करी है, आप सभी लोगों के समझ में भी आया होगा, ठीक है। तो जो इसके दोस्तों हाफ बिट यानी कि चार बिट होगी ना, यानी कि मतलब आठ बिट का एक बाइट, ठीक है ना। तो इसका दोस्तों अगर हम हाफ बिट लेकर चलेंगे यानी कि चार बिट लेकर चलेंगे तो एक निबल के बराबर आ जाएगा। किसके बराबर आ जाएगा दोस्तों, एक निबल के बराबर आ जाएगा, ठीक है। हो गया क्वेश्चन नंबर सेवन, आगे चलें। हाँ भाई आया समझ में। तो हाफ बाइट को किस नाम से जाना जाता है, ठीक है, आठ यानी कि हाफ बाइट, हाफ बाइट अगर देखा जाए दोस्तों तो आठ बिट के बराबर होगा। मैं बता दे रहा हूँ, बस एक सेकंड, फिर इसका हाफ कर लेंगे तो दो फोर फोर बिट हो जाएगा, ठीक है ना, आया समझ में। यानी कि और जो आठ बिट था वो किसके बराबर था, एक बाइट के। बस वो वही समझाने की कोशिश करो, इसका एक बटे दो ले लेंगे। तो आगे समझ में जल्दी से बताओ कि सर आ गया समझ में, नहीं आया तो एक बार और बताने की कोशिश करता हूँ जरा, बस वेट अ सेकंड, इसको दोबारा देख लेना या स्क्रीनशॉट ले लिया करो, क्योंकि दोस्तों एक पेपर जो है ना दोस्तों एकदम नैरो वाला हो रहा है। ये कैसे हो रहा है, इसमें स्पेस नहीं है, बस थोड़ा सा इसलिए प्रॉब्लम हो रही है, बट कोई नहीं, आप सभी लोग समझ समझ गए होंगे। और मैं इसको इरेज कर दे रहा हूँ साथ के साथ, ठीक है। ये देखिएगा, इसकी बात कर रहे थे हाफ बाइट, बाइट की बात कर रहे थे, एक बाइट कितना होगा दोस्तों आपका, हाफ बाइट की बात कर लेना है तो आठ बिट्स, ठीक है, अपॉन में टू यानी कि फोर बिट, और फोर बिट जो हमारा था वो किसके इक्वल था अगर देखा जाए तो एक निबल के, ठीक है ना। इसलिए समझ में आ गया। आगे चलें, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन है, मैथ का क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। मैथ्स के क्वेश्चन की बात कर लेते हैं दोस्तों। एक बार पहले तो इसको रीड आउट करो अच्छे तरीके से आप सभी लोग, जल्दी से जल्दी करो। क्या पूछ रखा है इसमें क्वेश्चन में, अच्छा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। सर्वे किया गया है दोस्तों, सर्वे में ये किया गया है कि कुछ जो लोग हैं वो किस तरीके से मतलब अपना एक दैनिक दिनचर्या करते हैं, वो किस तरीके से करते हैं कि पचपन परसेंट लोग ऐसे हैं जो जॉगिंग के लिए जाते हैं, पचास परसेंट लोग ऐसे हैं जो क्या करते हैं, योगा करते हैं, और बयालीस परसेंट लोग एरोबिक्स करते हैं। तो मतलब कुल मिला के दोस्तों ये एक क्वेश्चन मैं आपको करता हूँ, किस बेस पे, वेन डायग्राम के बेस पे कराने की कोशिश करता हूँ। इन क्वेश्चनों को आप जो है ना मोस्टली इन्हीं तरीके से किया करो तो आपके ईजी हो जाएगा देखा जाए तो दोस्तों, ठीक है ना। ये हो गया दोस्तों आपका किसका, ये मैं आपको कर लेता हूँ जॉगिंग से रिलेटेड, ठीक है ना। कलर चेंज करेंगे, कलर की कोई दिक्कत नहीं है। ये हो गया स्टूडेंट्स आपका किससे रिलेटेड, योगा से रिलेटेड, ठीक है। और ये वाला हो जाएगा दोस्तों आपका किससे रिलेटेड, वेन डायग्राम की बात करें तो थोड़ा सा अटैच हो जा भाई, ठीक है ना, एरोबिक से रिलेटेड, ठीक है ना, एरोबिक से रिलेटेड, ठीक है भाई। तो ये वाला जो था आपका स्टूडेंट्स कौन सा था, ये थोड़ा सा कलर चेंज कर लेते हैं इसको, एरोबिक से रिलेटेड, ठीक है। पचपन परसेंट लोग जॉगिंग करने वाले थे और पचास परसेंट लोग आपके योगा करने वाले थे और बयालीस परसेंट लोग आपके कैसे थे, जो दोस्तों क्या कर रहे थे, एरोबिक्स कर रहे थे। ये समझ में आ गया, आ गया है। तो ये जो यहाँ पे इंटरसेक्शन आ रहा है, ये वाले पॉइंट की बात कर रहा हूँ, तो ये दोस्तों हो जाएंगे जॉगिंग और योगा वाले, ये वाले इंटरसेक्शन में जॉगिंग और एरोबिक्स वाले, ये वाले हो जाएंगे दोस्तों योगा और एरोबिक्स वाले, और ये दोस्तों तीनों वाले, ठीक है ना। ये तो आप सभी लोग जानते होंगे इतना तो। तो चलिए दोस्तों बात जिसकी कर रहे हैं हम उस पर चलते हैं। क्वेश्चन क्या दे रखा है आपके एग्जाम, सॉरी कोई नहीं, मैं उसको थोड़ा सा दोबारा ले आऊंगा, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है।
ये आ गया। तो अब हम इसको करते हैं, ब्लैक वाला ले लेते हैं और इजी से करने की कोशिश करते हैं। आगे क्या दे रखा है दोस्तों, 28% लोग ऐसे हैं जो जॉगिंग और योगा करते हैं। 28% ऐसे हैं लोग जो जॉगिंग और योगा करते हैं। अगर 28 की बात करी जाए तो दोस्तों दोनों में मर्ज है, क्योंकि मैं इसको बाहर लिखूंगा अभी, अंदर नहीं लिखूंगा, क्योंकि हो सकता है कि तीनों वाला भी दे रखा हो, तो इसलिए दोस्तों वो हमें सब्ट्रैक्ट करना होगा बाद में। 20% लोग ऐसे हैं तो दोस्तों योगा और एरोबिक्स करते हैं, योगा और एरोबिक्स करते हैं, यानी कि 20% यहाँ पे आ जाएगा। आगे क्या दे रखा है दोस्तों, 12% लोग ऐसे हैं जो दोस्तों जॉगिंग और एरोबिक्स करते हैं, और 10% ऐसे हैं जो तीनों करते हैं। मैंने बताया था ना आपको, 10% ऐसे लोग हैं जो तीनों करते हैं। अगर तीनों दोस्तों 10% करते हैं तो 12 में से 10 गए, 2 यहाँ पे आ जाएंगे आपके। कैसे आया, 12 में से तीनों घटा दिए तो 10, 2 आ गए, क्योंकि दोस्तों जॉगिंग और एरोबिक्स में जो है ना तीनों वाले भी आ जाएंगे और दो वाले तो आएंगे ही आएंगे, तो 10 और 2 12 इस तरीके से हो जाएंगे। यहाँ पे दोस्तों 18 हो जाएंगे और यहाँ पे दोस्तों कितने हो जाएंगे, 10 हो जाएंगे। समझ में आ गया? हाँ भाई <clears throat> समझ में आ गया होगा तो आप सभी लोगों के। तो चलो एक बार से लाइक कर दो, साथ ही में साथ दोस्तों आगे पढ़ते हैं क्या दे रखा है इस क्वेश्चन में, ठीक है ना। तो कुल मिला के दोस्तों आपसे इसमें क्वेश्चन में पूछा हुआ है कि 10% तो सभी तीनों करते ही करते हैं, वो मैंने कर दिया आगे। यदि उनमें से प्रत्येक कम से कम एक के लिए किया जाए, अगर दोस्तों उनमें से कोई भी व्यक्ति एक के लिए जाता है तो कितने परसेंट ऐसे लोग हैं जो एकदम से सही सटीक आंसर आएगा कि व्यायाम करते हैं, ठीक है। पचपन परसेंट तो दोस्तों ये टोटल थे ना, पचपन परसेंट जो जॉगिंग वाले बंदे थे वो ये टोटल थे, पर हमें टोटल की बात नहीं करनी, हमें केवल कम से कम एक की। अगर देखा जाए तो दोस्तों मोस्टली कितने ऐसे बंदे हैं जो जॉगिंग भी करते हैं, योगा भी करते हैं, पर एरोबिक्स करते हैं, ना तो वे दोनों करते हैं और ना वो तीनों करते हैं, बस केवल सिंगल सिंगल का निकालना है। कम से कम का मतलब होता है किसी एक के लिए, तो किसी एक के लिए ना दोस्तों वो कम से कम, यहाँ पे पूछ रखा है किसी नहीं प्रत्येक के लिए, ठीक है। कम से कम का मतलब, मतलब मान के चलिए दोस्तों ये केवल केवल जॉगिंग के लिए पूछ रहे हैं तो केवल एक आ जाएगा, प्रत्येक के लिए पूछ रहे हैं तो दोस्तों इसकी वैल्यू निकालो, इसकी वैल्यू निकालो, इसकी वैल्यू निकालो और उनको ऐड कर दो, ये हो गया। आप देखते हैं, मैं उसका आंसर आपको बताने जा रहा हूँ धीरे धीरे। तो दोस्तों कितने जाएंगे, अट्ठारह और दो बीस और दस तीस, तो पचपन में से तीस गए तो कितने बचेंगे, पचपन में से आपके तीस गए तो कितने बचेंगे दोस्तों, आपके बचेंगे पांच, पच्चीस, ठीक है। पच्चीस परसेंट लोग ऐसे हैं जो केवल जॉगिंग करते हैं। पचपन में से तीस गए तो दोस्तों केवल पच्चीस परसेंट लोग ऐसे हैं जो जॉगिंग करते हैं, और दस और दस बीस और दस तीस अड़तीस दोस्तों, अड़तीस और दो चालीस और दस पचास, बारह परसेंट लोग ऐसे हैं जो केवल योगा करते हैं। कैसे किया, पचास में से दोस्तों मैंने घटा दिया किसको दोस्तों, अड़तीस को, ठीक है। अड़तीस कैसे आया आप सभी लोगों ने देख लिया, मैं इन तीनों को ऐड कर दे रहा हूँ, जो आपकी ये वाली वैल्यू, ये वाली, ठीक है ना, इन तीनों को ऐड कर दे रहा हूँ, जो मैं यहाँ पे एक कलर कर रहा हूँ ना ये, ठीक है, इस पूरे में से इसको घटा दिया। ऐसी दोस्तों हम इस तरीके के वाले में करें, दस दस बीस और दो बाईस, यानी कि दोस्तों बयालीस में से दोस्तों आपके कितने जाएंगे, बयालीस में से आपके बाईस जाएंगे तो कितने बचेंगे, केवल बीस बचेंगे मेरे हिसाब से तो, ठीक है ना। तो कुल मिला के दोस्तों बीस परसेंट लोग ऐसे हैं जो एरोबिक्स करते हैं। तो प्रत्येक में से दोस्तों एक एक करने वाले संख्या की कितनी आ जाएगी, इस क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों पच्चीस।
बारह और बीस। तो इसका आंसर आ गया दोस्तों आपका सात पाँच। सत्तावन परसेंट लोग ऐसे हैं जो प्रत्येक में से कम से कम एक व्यायाम के लिए करते हैं। सत्तावन परसेंट लोग ऐसे हैं। अच्छा क्वेश्चन था, थोड़ा सा लेंथी हो गया, बट कोई नहीं, मेरे को आपको समझाना था, आप सभी लोगों को समझ में आ भी गया होगा। तो इन क्वेश्चनों को दोस्तों हम कोशिश करेंगे कि इस तरीके से कर लें, ठीक है। आगे चलें, नाइन नंबर का क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नाइन आपकी स्क्रीन पर है। इसको कैसे करना, एम एस एक्सेल में मैक्रोज उत्पन्न करने के लिए कौन सी भाषा का प्रयुक्त किया जाता है। कंप्यूटर का क्वेश्चन आ चुका है, क्योंकि दोस्तों आपके कंप्यूटर के क्वेश्चन भी इस वाले एग्जाम में अच्छे आ रहे हैं, fci वाले में, ठीक है ना। तो इसलिए एम एस एक्सेल में मैक्रोज जो पेज होता है दोस्तों, उसको मतलब एक उत्पन्न करने के लिए कौन सी भाषा, ये लैंग्वेज से रिलेटेड क्वेश्चन है। इसको बस केवल मैं इसका आपको आंसर ही बता दूंगा दोस्तों, इसके बारे में अभी मैंने कोई ऐसा डीपली नॉलेज नहीं ली, ठीक है ना। इसमें हम करते हैं दोस्तों आपका जो option question number nine visual basic का। विजुअल बेसिक कोई लैंग्वेज होगी दोस्तों, मैक्रोज जो एम एस एक्सेल होता है आपका सॉफ्टवेयर होता है ये दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का, उसमें दोस्तों प्रयुक्त होता है विजुअल बेसिक लैंग्वेज का, ठीक है। आगे चलें, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, क्वेश्चन नंबर टेन। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एक बार आपने देख भी लिया होगा तो आप सभी लोग मुझे इसका आंसर कमेंट्स करेंगे फास्ट। क्वेश्चन नंबर टेन का, क्वेश्चन नंबर टेन का आप मुझे आंसर कमेंट्स कर दो, ये आपके लिए, ठीक है ना। साथ ही में दोस्तों अब आप मुझे बताओ दोस्तों, जो बृहदेश्वर मंदिर है, बृहदेश्वर मंदिर जो है दोस्तों, ये कौन सी नदी के किनारे स्थित है? ये कावेरी नदी के किनारे स्थित है दोस्तों, याद कर लेना, कावेरी नदी के किनारे स्थित है। ये क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में दोस्तों। जो दिलवाड़ा मंदिर है दोस्तों, दिलवाड़ा मंदिर जो है ये कहाँ पर स्थित है? राजस्थान में है, और ये माउंट आबू पर स्थित है। माउंट आबू पर जो आपकी दोस्तों एक पीक है, किसकी दोस्तों? आपकी अरावली श्रेणी, अरावली श्रेणी की, जो आपकी सबसे पुरानी श्रेणी है श्रृंखला की, पर्वत की, तो माउंट आबू पर स्थित है। कौन सा दोस्तों? दिलवाड़ा मंदिर, ठीक है ना, दिलवाड़ा जो टेम्पल है। और इसकी बात करी जाए दोस्तों, किसने बनवाया था? I think एक शासक थे तेजपाल करके, उन्होंने दोस्तों इसको बनवाया था। इसका निर्माण किसने करवाया था, ठीक है ना। आप सभी लोगों को मैं बताने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ। बाकी दोस्तों आपके इसका मैचिंग द फॉलोइंग करना है तो आप सभी लोग इसको करिए, मुझे इसका आंसर कमेंट्स करिए। साथ ही के साथ में दोस्तों मैं आपको बता दूं, एक होता है दोस्तों आपका मीनाक्षी का मंदिर दोस्तों, मीनाक्षी टेम्पल, ये कहाँ पर स्थित है दोस्तों? मदुरई में स्थित है, मदुरई में, ठीक है ना, मदुरई। कौन से नदी के किनारे दोस्तों? वैगई नदी के किनारे। ये एग्जाम में दोस्तों हजारों बार क्वेश्चन पूछा हुआ है, इसलिए बता रहा हूँ। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर इलेवन, जबरदस्त क्वेश्चन है दोस्तों आपसे भी। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन ये है दोस्तों, जोन ऑफ, अगर देखा जाए दोस्तों ये आपका जो एग्जाम था मेरे हिसाब से दो हज़ार पंद्रह वाला एग्जाम मैं आपको करा रहा हूँ, ठीक है, बट कोई नहीं, आप सभी लोग पेशेंस करके देखते रहिए। मैं दोस्तों इसकी जगह कोई और क्वेश्चन ले लूंगा, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं, ठीक है ना। मेरे को लगेगा ना दोस्तों कि ये वाला क्वेश्चन आपके एग्जाम में, क्योंकि दोस्तों बहुत पुराना क्वेश्चन हो गया। जॉन ऑकीफ में Brit Major of Edward Major ने नोबेल पुरस्कार दो हज़ार चौदह में किस क्षेत्र में जीता था? दो हज़ार चौदह के नोबेल प्राइज की बात कर रहे हैं तो दोस्तों उस, उस टाइम पे मतलब, तो ये क्वेश्चन हमारे लिए कोई औचित्य नहीं रखता है, ठीक है। तो चलिए हम इसकी तरफ और दूसरा ऐड करते हैं। केमिस्ट्री में दोस्तों किस किस को नोबेल प्राइज मिला हम उसकी बात कर लेते हैं।
केमिस्ट्री में दोस्तों किस किस को नोबेल प्राइज मिले हम उसकी बात कर लेते हैं। अगर मैं आपको बताना चाहूँ दोस्तों, अब की बार जो मिले हैं दोस्तों वो मिले हैं दोस्तों आपके 2021 में अनसिमेट्रिकली ऑर्गेनो कैटलिस्ट, असमित, असमित दोस्तों आपकी organic, organic O R G A N I C organic catalyst, ठीक है ना, ऑर्गेनिक कैटलिस्ट सेक्टर में मिले हैं दोस्तों। एसिमेट्रिक, एसिमेट्रिक ऑर्गेनिक कैटलिस्ट में दोस्तों किस किस को मिले हैं दोस्तों, एक मिला है दोस्तों आपको बेंजामिन फ्रैंकलिन, ठीक है ना, बेंजामिन, ठीक है, बेंजामिन लिस्ट को मिला है, ठीक है। और दूसरा मिला है दोस्तों आपका किसका, मैकमिलन को, मैकमिलन को याद कर लेना दोस्तों, थोड़ा सा इसका प्रोनाउंसिएशन इस तरीके से, मैकमिलन को, और डेविड मैकमिलन, ठीक है ना। 2021 के नोबेल प्राइज केमिस्ट्री में एसिमेट्रिक ऑर्गेनिक कैटलिस्ट के लिए दोस्तों केमिस्ट्री में मिले हैं बेंजामिन लिस्ट को और डेविड मैकमिलन को, दो व्यक्ति हैं, इन दोनों को मिला है दोस्तों आपका 2021 का केमिस्ट्री का नोबेल प्राइज। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 12। ये भी दोस्तों बेसिक एड एबीसी के हाल ही फिलहाल में दोस्तों किस राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली, इस क्वेश्चन को भी खत्म कर दो, इस क्वेश्चन को भी खत्म कर दो। इसकी जगह मैं पूछ लेता हूं दोस्तों आपसे एक क्वेश्चन क्या है, भारत की जो वर्तमान में दोस्तों राष्ट्रपति बनी है दोस्तों वो कौन सी आपकी जनजाति से बिलोंग करती हैं? भारत की जो दोस्तों वर्तमान में जो राष्ट्रपति बनी है, महिला राष्ट्रपति जो बनी है दोस्तों, वो कौन सी जनजाति से बिलोंग करती हैं, कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं और कौन से नंबर की राष्ट्रपति हैं, और दोस्तों दूसरी महिला राष्ट्रपति हैं। बस ये क्वेश्चन आपके लिए, आप तैयार करो, मुझे इसका आंसर कमेंट्स करो। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, क्वेश्चन नंबर 13। किसकी बात कर रहा हूं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 13। हाल ही में दोस्तों अभी इंडियन सुपर लीग के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी के रूप में गोल्डन बॉल अवार्ड से नवाजा गया है। ये क्वेश्चन भी दोस्तों आपके करंट इवेंट से रिलेटेड क्वेश्चन चल रहे हैं आपके दोस्तों, करंट इवेंट से, सॉरी करंट अफेयर से रिलेटेड। तो कोई नहीं, हम इसको भी छोड़ देते हैं, इससे हमें कोई मतलब नहीं। क्वेश्चन नंबर 13 जो कि मैं आपको कराने वाला था, बट इससे भी हमें कोई मतलब नहीं है। मैं इसकी जगह दोस्तों आपके लिए क्वेश्चन रख दे रहा हूँ, रामानुजन अवार्ड जो हाल ही फिलहाल में दिया गया है दोस्तों, रामानुजन अवार्ड, रामानुजन अवार्ड दोस्तों वो दिया गया, मैं आपको बता देना चाह रहा हूं दोस्तों, नीना गुप्ता को दिया गया है, नीना गुप्ता को 2021 का रामानुजन अवार्ड, ठीक है ना। टॉपोलॉजी तो दोस्तों आपको होती है बुक, टॉपोलॉजी से रिलेटेड दोस्तों आपका, ठीक है ना। ये किसकी बुक होती है, मैथ्स का अवार्ड है, ठीक है ना, रामानुजन मैथ्स का अवार्ड है, ये याद कर लेना, नीना गुप्ता को दिया गया है, नीना गुप्ता को, और ये रामानुजन अवार्ड है, टॉपोलॉजी दोस्तों आपकी बुक से उससे रिलेटेड है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, सीजीएस यानी कि बाराकुडा नामक प्रथम युद्धपोत को शामिल किया गया है। चलो देखते हैं क्वेश्चन नंबर 14। भारत ने भी हाल ही में दोस्तों अपना सीजीएस बाराकुडा नामक प्रथम युद्धपोत किस देश को निर्यात किया? सीजीएस बाराकुडा प्रथम जो आपका दोस्तों युद्धपोत था वो किसको निर्यात किया था, उस टाइम की बात कर रहे हैं तो उस टाइम पे दोस्तों मॉरिशस को किया गया था, ठीक है ना। हाल ही फिलहाल में दोस्तों आप सभी लोगों को इससे रिलेटेड क्वेश्चन तैयार करना है जो भी आपको मैं आपको बताने जा रहा हूं। विक्रांत जो दोस्तों आपका आपके एक युद्ध मतलब एक विक्रांत जो आपका दोस्तों एक जहाज है, ठीक है ना, इसको शामिल किया गया है दोस्तों आपके नेवी में, ठीक है ना। इसको दोस्तों अभी अभी उतारा गया है समुद्र में, और समुद्र की सुरक्षा के एक हेतु विक्रांत से रिलेटेड आपको सारे क्वेश्चन तैयार करने हैं। विक्रांत से रिलेटेड आपको सारे क्वेश्चन तैयार करने हैं, कब इसका फॉर्मेशन हुआ था, कौन इसके दोस्तों किस तरीके से, कौन सी कंट्री ने मिलकर दोस्तों इसको भारत के साथ मिलकर विक्रांत का किस किस तरीके से, सब कुछ समझ में आ गया जो जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ सारे कुछ दोस्तों विक्रांत से रिलेटेड क्वेश्चन आप सभी लोग तैयार करोगे, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में दोस्तों आपके क्वेश्चन नंबर 14 में आपको विक्रांत तैयार करना और कुछ नहीं, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर है, क्वेश्चन नंबर 15 की बात कर लेना है। निर्देश दे रखा है दोस्तों आपके लिए, पांच कतार हैं, पांच बच्चे हैं और ए बी सी डी ई हैं, एक दूसरे के पीछे बैठे हैं, तो इस तरीके से बैठे हैं, वो बताओ उसका कौन सा क्रम है। स्क्रीन पर क्वेश्चन आपके है, ए सी के पीछे बैठा, ए जो है ना दोस्तों वो सी के पीछे बैठा है। अगर मैं इसको कलर चेंज करूं क्योंकि ये दिखता नहीं ग्रीन कलर I think, ए जो है ना भाई वो सी के पीछे बैठा है, सी आगे होगा, चलो ठीक है, परंतु बी के सामने, अच्छा भाई बी के सामने, ठीक है भाई। सी जो है ना वो ई के पीछे बैठा है, सी जो है ना वो ई के पीछे बैठा है, बट अगर देखा है दोस्तों मैं इसे इधर की तरफ आगे मान रहा हूं और इधर की तरफ पीछे मान रहा हूं, बस, ठीक है, इधर की तरफ मैं पीछे मान रहा हूं, कोई दिक्कत तो नहीं है, नहीं होगी मेरे हिसाब से तो, ठीक है ना। आपका क्या अपना आईक्यू लेवल है, किस तरीके से करते हो, बाकी मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। और जो डी है दोस्तों वो ई के सामने बैठा है, डी है ना वो ई के सामने, ई के सामने कौन होगा, डी, यानी कि डी होगा। तो ये क्रम आ चुका है दोस्तों, बस ये ऑप्शन देख लीजिए कौन सा आंसर है वो हो जाएगा आपका, ठीक है। अगर देखा जाए दोस्तों तो एक प्रथम कतार से लेकर अंतिम तक, यानी कि दोस्तों फर्स्ट में तो ये आएंगे ना और लास्ट में आएंगे दोस्तों, ठीक है ना। तो प्रथम से लेकर अंतिम तक के क्रम में कौन से बैठे हैं, तो D E C A B, D E C A B, option number D E C A B, D E C A B, यही है ऑप्शन नंबर थर्ड आपकी स्क्रीन पर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 15 इजी क्वेश्चन था, आपने कर लिया। अब दोस्तों बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 16 आपकी स्क्रीन पर है, और आज मैं इस पेपर के कराऊंगा दोस्तों 50 क्वेश्चन। 50 क्वेश्चन हम बाद में करेंगे, यानी कि दोस्तों जो आपके बचे कुछ क्वेश्चन है 120 क्वेश्चन इस पेपर में आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, 90 मिनट में पूछे जाते हैं, ठीक है। कैसा लग रहा है सेशन एक बार से लाइक कर दो, शेयर कर दो जितने फ्रेंड सर्कल, जितने भी आपका सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है सभी पर। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के केवाईसी नियमों के अनुसार दोस्तों केवाईसी जो प्रक्रिया है उसमें कम से कम प्रत्येक डैश वर्षों में कम जोखिम श्रेणी वाले ग्राहकों के लिए लिए जाना है। अगर दोस्तों आपसे पूछ लिया जाए कि आरबीआई के द्वारा जो दोस्तों आपकी केवाईसी होती है, अगर केवाईसी दोस्तों किस तरीके के आपके कस्टमर्स की होती है, जो आपके दोस्तों किस तरीके की श्रेणी वाले होते हैं, जोखिम श्रेणी वाले ग्राहकों के लिए, तो उनके लिए दोस्तों हर मतलब एक 10 साल में दोस्तों एक बार जरूर की जाती है, ठीक है। 10 साल में 10 वर्षों में कम जोखिम वाले श्रेणी, जो जोखिम वाले श्रेणी के ग्राहकों के लिए किया जाना अनिवार्य है, ठीक है। आगे देखते हैं दोस्तों आरबीआई की हम बात कर लेते हैं स्टूडेंट्स। आरबीआई, Reserve bank of India act आया था दोस्तों आपका कौन सा, 1934 के तहत पे दोस्तों इसकी स्थापना की गई थी, यंग हिल्टन आयोग की सिफारिश पर की गई थी, ठीक है ना। इसका दोस्तों नेशनलाइजेशन यानी कि राष्ट्रीयकरण 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को हुआ था, मैं आपको बता दूँ, ठीक है ना। इसकी स्थापना होती है दोस्तों 1 अप्रैल 1935 को। आरबीआई की बात कर ले रहे हैं। वर्तमान में दोस्तों इसके अध्यक्ष कौन है दोस्तों, शक्तिकांत दास है, ठीक है, शक्तिकांत दास, ठीक है। समझ में आ गया जो मैंने मतलब इसको चारों ओर से बताना था, मैंने बताने की पूरी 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 कोशिश करी है, ठीक है ना। कौन सा आयोग था तो दोस्तों आपका यंग हिल्टन आयोग कमीशन जो आया था उसकी सिफारिश पर उसकी स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1935 में। राष्ट्रीयकरण होता है दोस्तों उन्नीस सौ उनचास में। आरबीआई की बात कर ले रहे हैं हम दोस्तों, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, जबरदस्त क्वेश्चन है, रीजनिंग का क्वेश्चन है आप सभी लोगों के लिए, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन आप थोड़ा सा एक टिपिकल भी है, अच्छा भी है। करते हैं इस क्वेश्चन को, देखते हैं दोस्तों कितने स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को कर पाते हैं। तो सबसे पहले आप सभी लोग जो है ना इस वीडियो को पॉज करो, इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन करो और कमेंट्स करो फास्ट। बाकी मुझे तो बताना है ही है, ठीक है ना, पर आप सभी लोग भी करो। प्रश्न संख्या 17 से लेके 21 तक आपके क्वेश्चन दे रखे हैं। अच्छा चलो भाई देखते हैं, हल्का सा ऊपर कर लेता हूँ। अरे ऊपर क्या, बस ऐसे रहने दो। एक गांव की कुल जनसंख्या दोस्तों इन लोगों ने दे रखी है 5000। क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एक गांव है और उसकी जो दोस्तों टोटल पॉपुलेशन है 5000 है, उसमें दोस्तों मेल और फीमेल है दोस्तों, पुरुष और महिलाओं का जो अनुपात है ना 3:2 है। पुरुष जनसंख्या में वयस्कों से बच्चों का अनुपात भी दे रखा है दोस्तों, एडल्ट से चाइल्ड का दे रखा है 1:2। अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा सा इसको हम स्ट्रक्चर वाइज करते हैं। 5000 आपकी दोस्तों टोटल जनसंख्या है, ठीक है, ठीक है भाई। इसमें मेल है और फीमेल है। मेल और फीमेल दोस्तों थ्री रेसो टू में डिवाइडेड है, थ्री रेसो टू में। तो दोस्तों ओवरऑल हो जाएगा पाँच, पाँच रेसो हो जाएगा दोस्तों आपका कितने के बराबर, 5000 के। तो जब आप एक्स की वैल्यू निकालोगे तो 1000 आ जाएगा। तो कुल मिला के दोस्तों अगर आपकी मेल की बात करूँ तो कितने हो जाएंगे दोस्तों आपके 3000 और फीमेल हो जाएंगे 2000। कोई प्रॉब्लम यहाँ तक मेरे हिसाब से नहीं हुई होगी, क्योंकि मेल का रेशो है ये फीमेल का रेशो है, ठीक है। अब आगे क्या दे रखा है दोस्तों, जो पुरुष जनसंख्या उसमें भी दोस्तों एक रेशो दे रखा है, इस वाली में भी एक रेशो दे रखा है, वो दे रखा है देखिएगा 1:2 का रेशो दे रखा है। यानी कि दोस्तों मैं आपको बात बताऊं, 2 और 1 3 हो जाएगा, 3 से जब आप इसको डिवाइड करो तो 1000 ये आ जाएंगे टोटल और 2000 ये आ जाएंगे, ठीक है ना। तो ये तो दोस्तों क्या हो गए एडल्ट यानी कि वयस्क, और ये हो गए दोस्तों आपके चाइल्ड, ठीक है। कोई प्रॉब्लम यहाँ तक नहीं होगी मेरे हिसाब से। <clears throat> आगे देखिए, आगे क्या दे रखा है स्टूडेंट्स इन्होंने, महिला जनसंख्या में दोस्तों अगर बिल्कुल महिला में भी दे रखा है इन्होंने दोस्तों 1:1 का, तो वन रेशो वन का दे रखा है दोस्तों एडल्ट और चाइल्ड का।
एक अनुपात एक का दोस्तों एक एक हजार बच्चे दोनों तरफ आ जाएंगे। आगे क्या दे रखा दोस्तों, जो पुरुष थे, जो मेल थे, उसमें अस्सी परसेंट लोग जो शिक्षित हैं। इसका दोस्तों जो मेल है उसमें जो ना वयस्क में, वयस्क तो यही है ना भाई, इसका अस्सी परसेंट लोग जो शिक्षित है। अगर देखा जाए तो दोस्तों अस्सी परसेंट कितने, आठ सौ, आठ सौ लोग दोस्तों अगर आपके एजुकेटेड हैं तो अनएजुकेटेड कितने हो जाएंगे दोस्तों आपके, अनएजुकेटेड हो जाएंगे दोस्तों आपके दो सौ लोग। कोई प्रॉब्लम यहाँ तक नहीं हुई होगी मेरे हिसाब से। जब महिला वयस्क में दोस्तों बात करी जाए तो साठ परसेंट लोग मतलब महिलाएं शिक्षित हैं। महिला वयस्क की बात करी जाए दोस्तों एजुकेटेड कितनी महिलाएं आई हैं दोस्तों छह सौ, क्योंकि इसका सिक्सटी परसेंट निकाल लेंगे। कैसे निकालेंगे दोस्तों, इसमें गुना साठ बटे सौ, तो अनएजुकेटेड कितने आएंगे दोस्तों आपकी चार सौ। यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं हुई होगी मेरे हिसाब से। साठ परसेंट वयस्क महिला जनसंख्या विवाहित है। ओह, ये भी अच्छा क्वेश्चन है आपके लिए। और दोस्तों जो आपकी जो महिला वयस्क जो जनसंख्या, इसका दोस्तों अगर साठ परसेंट निकालोगे तो ये भी दोस्तों आपका कितना आ जा रहा होगा, छह सौ। तो छह सौ महिलाएं ऐसी हैं जो दोस्तों विवाहित हैं। कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही होगी मेरे हिसाब से यहाँ तक, ठीक है। परसेंटेज तो निकाल ही लेते हो ना आप सभी लोग बहुत इजी से। और बीस प्रतिशत महिलाएं ऐसी हैं जो शादी गांव के बाहर हुई है। बीस परसेंट महिलाएं ऐसी हैं जिनकी शादी जो दोस्तों कहाँ हुई है, बाहर हुई है। तो एक हजार का दोस्तों साठ परसेंट छह सौ, छह सौ महिलाएं तो थी जिनकी शादी हुई है। तो जिनकी शादी हुई है उसका दोस्तों बीस परसेंट निकालेंगे, छह सौ का बीस प्रतिशत निकालेंगे दोस्तों, वो कितना आ जा रहा होगा दोस्तों, लगभग एक सौ बीस, छह दूनी बारह, एक सौ बीस। तो एक सौ बीस महिलाएं ऐसी हैं जिनकी शादी गांव के बाहर हुई है, ठीक है। तो गांव के अंदर कितनी हुई, छह सौ में से एक सौ बीस घटा दो, बहुत ईजी है। अविवाहित महिलाएं कितनी हैं दोस्तों, चार सौ है, क्योंकि दोस्तों एक हजार में से साठ परसेंट की शादी हुई है और चालीस परसेंट की शादी नहीं हुई है। तो कुल मिलाकर दोस्तों जो मैंने आपको एक वर्चुअली बेस पे जो क्वेश्चन समझाने की कोशिश करी, आपको समझ में आया कि नहीं आया? तो उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों के आ ही गया होगा, ठीक है ना। एक, एक स्टूडेंट्स आपसे क्वेरी है, आप सभी लोग मुझे बताइए दोस्तों, ये रिकॉर्डेड सेशन आपके लिए, बताइए कि मैं लाइव सेशन कराऊं दोस्तों इस, इस पेपर का या फिर दोस्तों रिकॉर्डेड, आप सभी लोग मुझे एक बार बता देना। और उसका टाइमिंग क्या रखूं, अगर लाइव सेशन कराना चाह रहे हो तो दोस्तों उसका टाइमिंग एक बार मुझे बता देना कि सर ये वाला टाइमिंग रख लो, ठीक है। गांव में कुल कित-, अ, कोशिश करना स्टूडेंट्स आपका एक इवनिंग टाइम ही हो, ठीक है ना, इवनिंग टाइम होना चाहिए बस। गांव में कुल कितने वयस्क अशिक्षित हैं, गांव में कुल कितने वयस्क अशिक्षित हैं, तो दो सौ लोग तो दोस्तों मेल हैं और चार सौ लोग जो है ना फीमेल हैं, तो टोटल हो जाएंगे दोस्तों पहले क्वेश्चन का आंसर छह सौ। ये कैसा है, दो सौ प्लस चार सौ, कैसे आया दोस्तों, मेल एडल्ट और फीमेल एडल्ट, ठीक है। वयस्क की बात करी जा रही है दोस्तों एडल्ट, समझ में आ गया कैसे किया, छह सौ आ गया इस तरीके से। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन में, यदि स्कूल में दोस्तों सत्ताईस सौ बच्चे अगर रजिस्टर्ड हैं तो स्कूल में कितने बच्चे पंजीकृत नहीं हैं। अगर इसकी बात करी जाए दोस्तों, अगर सत्ताईस सौ बच्चे पंजीकृत हैं स्कूल में तो टोटल चाइल्ड कितने स्टूडेंट्स, टोटल चाइल्ड है, अगर इस क्वेश्चन की बात कर लेना अठारहवें क्वेश्चन की, तो इसको मैं हल्का सा ऊपर कर लेता हूं।
अट्ठारहवें क्वेश्चन की बात कर लें, दो हज़ार बच्चे एक तरफ थे मेल में और दोस्तों एक हज़ार बच्चे थे किसमें, फीमेल में, तो टोटल हो गए तीन हज़ार बच्चे। तीन हज़ार बच्चे की बात कर ले रहे हैं दोस्तों तो सत्ताईस सौ बच्चे रजिस्टर्ड हैं, तो बचे कितने, तीन सौ, ठीक है ना। तो क्या पूछ रहे हैं, स्कूल में कितने बच्चे पंजीकृत नहीं है, तो तीन सौ का दोस्तों आप परसेंटेज निकाल दो तीन हजार पे कितना आएगा, केवल इजी सा क्वेश्चन था, बहुत इजी था। कहाँ गया दस परसेंट, ये रहा। आगे समझ में कैसे किया। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन आपकी स्क्रीन पर, यदि एक हजार पुरुष वयस्क विवाहित हैं तो उन वयस्क महिलाओं की संख्या बताइए जो उसी गांव में विवाहित नहीं है। बहुत इजी था ये, मैंने बता दिया था। और जो मतलब कहने का मतलब इस क्वेश्चन में ये पूछ रखा है, इससे आप में हल्का सा रुकिएगा बस एक सेकंड, ठीक है। इसमें क्वेश्चन में आपसे ये पूछा हुआ है कि कितनी महिलाएं ऐसी हैं जो गांव के बाहर विवाहित हैं। कुल मिलाकर दोस्तों क्वेश्चन का आप रीड आउट करो ना तो एक सौ बीस महिलाएं तो थी जो आपकी आई थी, क्योंकि छह सौ महिलाओं को शादी हुई है, उसका बीस परसेंट महिलाएं ऐसी हैं जो गांव के बाहर विवाहित हैं। अगर तो इसका आंसर कितना है, एक सौ बीस। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, कुल जनसंख्या दे रखी है दोस्तों, उसका कितना प्रतिशत दोस्तों वयस्क अशिक्षित है। मतलब जो टोटल जनसंख्या आपकी दे रखी है उसका कुल कितना वयस्क जो है ना अशिक्षित है। चलो भाई कुल जनसंख्या से कंपेयर करना है हमें, तो अशिक्षित कितना है दोस्तों, दो सौ और चार सौ, छह सौ। छह सौ वयस्क, जो वयस्क की बात करें तो छह सौ ही तो थे जो अशिक्षित है। क्वेश्चन नंबर पहले में कुल कितने अवयस्क अशिक्षित हैं, छह सौ। छह सौ का निकालना है दोस्तों, आपको कितने पे निकालना है मैं आपको बता दूं। जनसंख्या का कुल कितना, जनसंख्या कितनी थी आपकी दोस्तों, ये थी आपकी पांच हजार गुना सौ, तो ये दो जीरो सौ दो जीरो पचास दूनी सौ, यानी कि दोस्तों आपका आ गया इसमें छह दूनी बारह, गलत हो गया क्या, बस वेट अ सेकंड। जनसंख्या का कुल कितना वयस्क अशिक्षित है, बस वेट अ सेकंड, हल्का सा मेरे को कभी गलत नहीं हो जाए तो ये गड़बड़ हो जाएगी। टोटल जो अशिक्षित है दोस्तों आपके छह सौ हैं, ठीक है भाई। टोटल कितने अशिक्षित हैं आपके, छह सौ हैं, ठीक है ना। और दोस्तों उसकी बात कर ले रहे हैं, अब जनसंख्या का कुल कितना वयस्क अशिक्षित है, ठीक है ना, बिल्कुल बिल्कुल। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, हम्म, छह सौ, टोटल जनसंख्या आपकी दोस्तों कितनी है, पांच हजार, सही है भाई, गुना ये आ गया, तो दो जीरो से दो जीरो कट गई, एक जीरो से एक जीरो कट गई, पांच से कट गया बारह बार, बारह परसेंट लोग ऐसे हैं जो दोस्तों अशिक्षित हैं। और ये जो हम कर रहे हैं ये मेरे हिसाब से हो रहा है गलत। जनसंख्या का कुल कितना प्रतिशत वयस्क, और वयस्क कितना है स्टूडेंट्स मैं आपको बता दूं, वयस्क है आपका एक हजार, एक हजार, दो हजार, ओहो दो हजार, बिल्कुल बिल्कुल वयस्क की बात कर रहे हैं, सॉरी यहाँ पे 2000 आएगा ना कि आपका दोस्तों 5000 आएगा, ठीक है। 600 का 2000 पे, तो दोस्तों 100 पे कितने का, दो जीरो सौ दो जीरो, बीस पंजे सौ, ये आएगा दोस्तों आपका छः पंजे तीस, तीस प्रतिशत। एडल्ट की बात कर रहे हैं, एडल्ट की बात कर रहे हैं, तो एडल्ट के भी ही हमें जाना पड़ेगा दोस्तों, ये आ जाएगा तीस प्रतिशत, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर तीन, ठीक है। एक बार इसका मैं आंसर भी देखना चाहूंगा, अगर क्या पता गलत हो जाए तो दोस्तों गड़बड़ हो जाएगी सारी की सारी, ठीक है ना। आजा भाई, आ नहीं रहा कमबख्त, कोई नहीं, चलो आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन की बात कर ले रहे हैं। ट्वेंटी वन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर है। वयस्क पुरुष से वयस्क महिलाओं का अनुपात बताइए। वयस्क पुरुष से दोस्तों एडल्ट मेल से एडल्ट फीमेल का अनुपात एक हजार अनुपात एक हजार, एक हजार अनुपात एक हजार। जब आप इसको दोस्तों कैंसिल आउट करोगे दोस्तों एक अनुपात एक इसका आंसर आ जाएगा। आगे समझ में। और इसकी पीडीएफ मैं अपने चैनल दोस्तों टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दूंगा। बस एक सेकंड में इसका जो आपका क्वेश्चन नंबर जो था आपका नाइनटीन सॉरी ट्वेंटी, उसका आंसर देख लेता हूँ। ट्वेंटी, ट्वेंटी का दोस्तों आपका दे रखा है तीस प्रतिशत। ये देखिएगा इस तरीके से इन्होंने आंसर दे रखे थे, इसलिए मैं आपको हिंदी में करा रहा हूँ। तीस परसेंट बिल्कुल सही है अपना क्वेश्चन, ठीक है। यानी कि दोस्तों इसका आंसर आएगा एक अनुपात है। ये आपका दोस्तों एक रीजनिंग का क्वेश्चन था, जबरदस्त क्वेश्चन था, आप सभी लोगों ने अच्छे तरीके से किया होगा। करो आप भी मेहनत अच्छे तरीके से, आप सभी लोगों को समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड की तरफ चल रहे हैं, ट्वेंटी थर्ड आप सॉरी ट्वेंटी टू की तरफ चल रहे हैं, बहुत अच्छा है। एक सेल है दोस्तों, उसमें आज की तारीख को दर्ज करने के लिए शॉर्ट की है दोस्तों आपकी, है शॉर्ट की है एक्सेल की, ठीक है ना, इतना तो मेरे को भी पता है। और उसमें दोस्तों अगर कोई डेट अगर हमें दोस्तों एक लानी है डायरेक्टली, तो उसके लिए हम कौन से कौन सी शॉर्ट की का यूज करेंगे, तो कंट्रोल प्लस सेमी कॉलम का यूज करेंगे। बाकी ऑप्शन मैं रीड आउट नहीं करूंगा, क्यों नहीं करूंगा दोस्तों, क्योंकि इसकी शॉर्ट की यही है। और ऑप्शन अगर हमने रीड आउट भी करा, आपको याद हो गया गलती से कोई सा कंट्रोल एफ इलेवन ट्वेल्व है तो गड़बड़ हो जाएगी। बाकी दोस्तों शॉर्ट की की मेरे पास में एक कंप्लीट दोस्तों एक पीडीएफ पड़ी है, आप सभी लोगों को चाहिए तो मुझे बता देना, ठीक है। टेलीग्राम पर प्रोवाइड कराई जाएगी, टेलीग्राम को जाकर ज्वाइन करो सबसे पहले, iPaperclasses के नाम से है, ठीक है। आठ नौ हजार बच्चे जुड़े हुए हैं, जाकर ज्वाइन करो भाई, थोड़ा सा तो बनता ही है ना। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी थर्ड आपकी स्क्रीन पर है। ट्वेंटी थर्ड में क्या पूछा हुआ है दोस्तों, कंप्यूटरों में मेमोरी डिवाइस के रूप में निम्न में से कौन से परिपथ का प्रयोग किया जाता है। जो कंप्यूटर होते हैं दोस्तों उसमें जो हम मेमोरी डिवाइस के रूप में कौन से परिपथ का यूज हम करते हैं, बताओ कौन से परिपथ का यूज करते हैं हम दोस्तों। दिष्टकारी, तुलनकारी दोस्तों, तुलनकारी या फिर फ्लिप फ्लॉप। मैं इंग्लिश में इसको करा देता, अच्छा लगता आपको, और उसमें आप अच्छे तरीके से समझ समझ पाते, ठीक है ना। इसका आंसर है दोस्तों फ्लिप फ्लॉप, ठीक है ना। मैं इसका आंसर ही बता पाऊंगा, बाकी दोस्तों इसकी डीपली जानकारी नहीं बता पाऊंगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर, क्योंकि दोस्तों कोई एक भी अगर कोई भी टीचर होगा वो किसी एक ही सब्जेक्ट में होगा ना, आप सभी लोग समझ भी पा रहे होंगे, इसलिए जो भी मेरे को आंसर पता है वो आपको बता दूंगा, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं, ठीक है ना।
तो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर अगला है दोस्तों, कौन सी इंग्लिश डीबीएमएस के लिए परीक्षा भाषा है? एक जो आपकी लैंग्वेज है वो दोस्तों आपकी इंग्लिश डीबीएमएस जो भी आपका दोस्तों एक, एक सॉफ्टवेयर हो या जो भी हो, इसके लिए कौन सी एक परीक्षा भाषा है? क्वेल, एसक्यूएल, ओबी या फिर इसमें से दोस्तों सारे के सारे। तो क्वेल दोस्तों इसमें आंसर है इसका आपका, ठीक है। देख लेना एक बार दोस्तों इंग्लिश डीबीएमएस है क्या, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ट्वेंटी फिफ्थ, ये है आप दोस्तों अच्छा क्वेश्चन तो, ठीक है ना। National optic fibre, national optic दोस्तों फाइबर नेटवर्क विश्व में ग्रामीण संबद्धता परियोजना का सबसे बड़ा नेटवर्क है, बिल्कुल। भारत का प्रथम राज्य जिसने सबसे पहले अपने सभी जिलों के ग्राम पंचायतों को इसके माध्यम से जोड़ा, ऐसा कौन सा स्टेट है? देख रहे हो ना कितना अच्छा क्वेश्चन आपके लिए, ठीक है ना। जैसे आपसे पूछ लिया कि भारत का पहला ऐसा रेलवे स्टेशन जिसमें दोस्तों सबसे पहले वाईफाई की सुविधा करी गई थी, तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं, ठीक है ना। तो वाईफाई से रिलेटेड रेलवे के जितने भी क्वेश्चन है वो आप सभी लोग तैयार कर लेना कि पांच हजारवा स्टेशन कौन सा है, छह हजारवा स्टेशन कौन सा है, पहला स्टेशन कौन सा था, दिल्ली, इस तरीके से जो भी हो, मुंबई, ठीक है ना, आप सभी लोग तैयार कर लेना। शुरू के दोस्तों तीन चार पांच तो मुंबई दिल्ली से रिलेटेड है, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों आपका केरल। ऐसा स्टेट दोस्तों आपका केरल है जिसमें दोस्तों आपके कौन सा नेशनल ऑप्टिक फाइबर नेटवर्क से रिलेटेड से जोड़ा था उस टाइम का क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन होगा दोस्तों आपका ये, ठीक है ना। केरल के दोस्तों आपके हाल ही फिलहाल में सीएम का नाम आप सभी लोग मुझे कमेंट्स करो फास्ट। नेक्स्ट है दोस्तों आपका 26, इजी क्वेश्चन है, बहुत हल्का क्वेश्चन है, आप सभी लोग इसका आंसर मुझे कमेंट्स करेंगे। 26 का बहुत इजी है, देखना चाहेंगे आईक्यू लेवल आपका कितना फास्ट है। ट्वेंटी सेवन पे चलते हैं हम इतने। एक सीडी प्लेयर है दोस्तों जिसकी कीमत नौ सौ रुपये है, आपने इसको दो क्रमिक छूटों के पश्चात सात सौ उनतीस रुपए में बेच दिया। अगर दोस्तों इस पर डिस्काउंट दिया है तो दो क्रमिक छूटों के बाद में इसको दोस्तों सात सौ उनतीस रुपए में बेचा गया है। तो कुल मिला के दोस्तों आपसे क्या पूछा, यदि पहली छूट जो दस परसेंट थी तो दूसरी छूट क्या है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपसे, ठीक है ना, एक्स परसेंट मान लेता हूँ। तो दोस्तों नौ सौ का दस परसेंट कितना आ जाएगा दोस्तों, नौ दम नब्बे, नौ सौ में से नब्बे गए तो कितने बचेंगे आपके दोस्तों, आपके पास बचेंगे आठ सौ दस। आठ सौ दस में से दोस्तों कितना परसेंट घटाया जाए कि सात सौ उनतीस आ जाए। आठ सौ दस में से कितना परसेंट घटाया जाए कि या तो सबको आप बाई ऑप्शन से चले जाओ या फिर डायरेक्टली कर सकते हो एक्स परसेंट मानकर। तो दोस्तों मैं इसको करता हूँ बाई ऑप्शन, बारह परसेंट करोगे तो नहीं हो जाएगा, आठ परसेंट करोगे तो आठ कमा आठ नहीं होगा भाई, दस परसेंट करेंगे तो आठ सौ दस का दस परसेंट कितना आएगा एक बार देख लेते हैं। दस डिवाइडेड बाई सौ ऐसी तो करते हैं भाई दोस्तों, इक्यासी आ जाएगा तो आठ सौ दस में से इक्यासी गए तो कितना बचेगा दोस्तों आपका, दस में से गया नौ, कुल मिला के इसका आंसर आ गया दोस्तों आपका दस परसेंट, ठीक है। बहुत इजी क्वेश्चन था, आप सभी लोग कर सकते हो। ये क्वेश्चन अगर किसी के समझ में नहीं आया ट्वेंटी सिक्स मैं आपको बता देता हूँ। थ्री का स्क्वायर नाइन, चार का स्क्वायर सोलह, टू का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन, वन का स्क्वायर वन और पांच का स्क्वायर पच्चीस, एक सौ पच्चीस, ठीक है, वन ट्वेंटी फाइव। नेक्स्ट, अरे भाई आराम से आराम से, बस बस बस, ठीक है। ट्वेंटी एट क्वेश्चन, दो वृत्तीय मैदानों के क्षेत्रफल का अनुपात सोलह अनुपात उनचास है, यदि बा, बाद वाले वृत्त की त्रिज्या चौदह है तो पहले वाले की त्रिज्या कितने मीटर है?
दो वृत्त हैं और उनका दे रखा है क्वेश्चन, दो वृत्त मैदानों के क्षेत्रफलों का जो अनुपात है ना दोस्तों वो दे रखा है आपका सोलह अनुपात उनचास। मैं इसकी बात करूं तो इसकी रेडियस हो जाएगी दोस्तों आपकी चार, इसकी हो जाएगी सात। आप सभी लोग जानते ही हैं। अगर दोस्तों बाद वाले वृत्त की त्रिज्या कितनी है, इसकी दो गुनी है, तो ये भी दोस्तों दो गुनी हो जाएगी ना, तो ये कितनी हो जाएगी आठ मीटर। इजी था, कुछ नहीं करना भाई, कुछ नहीं करना, ठीक है, कुछ नहीं करना। बताओ मैंने क्या किया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन आपके पास है, ट्वेंटी नाइन। इसको मैं हल्का सा इरेज करूं, क्या करूं, स्पेस नहीं बच पा रहा है, चलो कोई नहीं, मैं इसको मिटा के हल्का सा ऊपर कर दे रहा हूं, ठीक है। दो वृत्त, पहले वाले की त्रिज्या आर वन, दूसरे वाले की are to, चार आ गई, सॉरी सोलह, हाँ, और सात आ गई। दूसरे वाले की दो गुनी तो पहले वाले की भी दो गुनी होगी होगी आठ हो जाएगी, ठीक है ना। इस तरीके से कर सकते हो आप सभी लोग। अगला क्वेश्चन, कार्ड के खेल में दोस्तों ए और बी है, ए और बी के पास आर के धन का चार गुना, ए और बी है और उनके पास में जो ना आर के धन का चार गुना है। अगर आर के पास में एक है तो इन दोनों के पास में चार गुना है। अगला आगे क्या दे रखा है दोस्तों, आर और बी मिलकर ए के धन से तीन गुना रखते हैं। आर और बी मिलकर जो ना ए के धन से तीन गुना रखते हैं। अगर ए के पास में एक है तो इन दोनों के पास में तीन है। ये क्वेश्चन आपके लिए दे रखा है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई मेरे हिसाब से तो, ठीक है ना। आगे क्या पूछ रखा है, ठीक है ना, कुल रकम का कौन सा हिस्सा आर के पास खेल में था। पहले हम इनके दोस्तों समरी कर लेते हैं। दोस्तों इनकी जो वैल्यू ऑफ एड है इक्वल होनी चाहिए। चार और एक पांच दोस्तों आ जाएगा आपका पांच, और ये हो जाएगा दोस्तों आपका चार, तो तीन और एक चार, चार और एक पांच दोस्तों बराबर होना चाहिए। तो इसमें चार से गुना कर दूंगा, इसमें मैं पांच से गुना कर दूंगा। क्यों कर रहा हूँ दोस्तों, इनकी सम ऑफ जो नंबर ऑफ काउंटिंग के हिसाब से दोस्तों जो हमारा रेशियो होता है ना, उनका जो दोस्तों क्या होता है सम इक्वल होना चाहिए। अगर दोस्तों A B R A B R दोनों जगह सेम है, ठीक है। तो ये दोस्तों आपको हो जाएगा बीस, इसमें चार से गुना सोलह, चार एकम चार, इसमें दोस्तों करूंगा पांच या पंद्रह और पांच एकम पांच। कैसे कि आप सभी लोगों को समझ में आ ही गया होगा, क्योंकि इसकी टोटल ऑफ वैल्यू कितने आ गई दोस्तों, बीस बीस आ चुकी है, ठीक है। अब देखते हैं दोस्तों क्या पूछ रहा है, कुल रकम का कौन सा हिस्सा आर के पास था। तो आर के पास दोस्तों कौन सा हिस्सा था कुल रकम का, तो दोस्तों चार का दोस्तों चार, यहाँ पे भी चार था ना, यहाँ पे भी दोस्तों आपका चार ही हो जाएगा। कैसे हो जाएगा आप सभी लोगों को समझ रहे हो कि नहीं, देखिएगा। आर के पास में यहाँ पे चार है तो दोस्तों यहाँ पे तो चार होंगे आर के पास में, जबकि टोटल जो दोस्तों ग्यारह हो जाएंगे इसके पास में, क्योंकि ग्यारह और चार पंद्रह, टोटल पंद्रह है। ए के पास में दोस्तों यहाँ पे अगर पांच है तो यहाँ पे दोस्तों बी के पास में कितने जाएंगे, ग्यारह हो जाएंगे। बी के पास में ग्यारह है, बी के पास में ग्यारह है, आर के पास में चार है, आर के पास में चार है, हो गया इक्वल, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये दोस्तों मैं समझाने की आपको कोशिश कर रहा था। इनका सम है, मैं बात कर रहा हूँ एक बार इनका सम अगर दोस्तों एक साथ मिलकर समझ लो ना, एक वही तरीका, ग्यारह और पांच सोलह और ग्यारह और चार पंद्रह, ठीक है। टोटल वैल्यू ये रही, इसकी टोटल वैल्यू ये रही। क्या दे रखे क्वेश्चन में दोस्तों, आर के पास जो ना टोटल वैल्यू का रखते हैं दोस्तों ए बी आर का, अगर देखा है तो टोटल ट्वेंटी है, तो चार बटे ट्वेंटी यानी कि एक बटे पांच।
एक बटे पांचवा हिस्सा रखता है दोस्तों आर. ऑप्शन नंबर सेकंड। आगे समझ में आगे चलें। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर पाइप और टंकी का क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। अब देखिएगा दोस्तों इसको किस तरीके से करते हैं। एक पाइप ए है, एक पाइप बी है, दोनों दोस्तों क्या कर रहे हैं, एक टंकी को क्या कर रहे हैं पंद्रह मिनट में भर रहा है और एक भर रहा है बीस मिनट में। तो ये इसका एलसीएम आ जाएगा स्टूडेंट्स पंद्रह चौके साठ, बीस तिया साठ, ठीक है ना। दोनों पाइपों को एक साथ खोले जाते हैं, लेकिन चार मिनट बाद ए को बंद कर दिया जाता है। पाइप ए जो दोस्तों उसको चार मिनट बाद, चार चौक सोलह, साठ में से सोलह का दोस्तों कितने बचे आपके पास में, ये बचे दोस्तों आपके पास में आई थिंक चवालीस। जो चवालीस है दोस्तों वो उसको टोटल जो है टंकी को भरने में कितना कुल समय लगा, यानी दोस्तों चवालीस काम को करने में कितना टाइम लगेगा। तो चवालीस को दोस्तों जब आप तीन से डिवाइड करोगे तो दोस्तों कितना टाइम लगेगा, फोर्टीन चौदह तिया बयालीस लगभग हो गया ऑप्शन नंबर थर्ड। बाकी मुझे करने की जरूरत है ही नहीं। चालीस सेकंड कैसे आया, अगर देखिएगा दोस्तों चवालीस को जब आप तीन से डिवाइड करोगे दोस्तों कितना आएगा, चौदह मिनट। बाकी तो दोस्तों का बचा कितना, चौदह तिया बयालीस और दो बटे तीन गुना साठ कर दो, क्योंकि गुना साठ करके किसमें कन्वर्ट कर लेंगे हम सेकंड में, तो तीन से बीस बार बीस दूनी चालीस और चौदह मिनट और चालीस सेकंड। आ गया समझ में। आगे चलें, अगला क्वेश्चन इजी सा है दोस्तों, बाकी हम मैथ का कर रहे हैं तो थोड़ा सा अब चलो इजी कर लेते हैं क्योंकि मिक्स पेपर क्वेश्चन है ये। सुशासन एक्सप्रेस जो चलाई गई है दोस्तों अटल बिहारी वाजपेयी के टाइम पे दोस्तों चलाई गई थी। अटल बिहारी वाजपेयी के जन्म दिवस को कहते हैं दोस्तों हम किसका, अटल बिहारी वाजपेयी का जन्म दिवस कहलाता है आपका दोस्तों सुशासन एक्सप्रेस, इकतीस अक्टूबर आई थिंक, ठीक है, इकतीस अक्टूबर है या फिर दोस्तों आपका थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा इसमें दोस्तों, देख लेना बस, मैं आपको गलत नहीं बताना चाहता, ठीक है ना, इसको मैं हटा दे रहा हूँ। अटल बिहारी वाजपेयी जो थे दोस्तों उनके जन्म दिवस को कहते हैं दोस्तों आपका सुशासन दिवस, ठीक है ना। ये ट्रेन चलाई गई थी हाल ही फिलहाल में दोस्तों, कौन से शहरों के मध्य चली थी, ये क्वेश्चन इस तरीके का आपके एग्जाम में आ सकता है दोस्तों। आपकी किसान एक्सप्रेस चलाई गई है, किसान ट्रेन जो चलाई गई है, किसान रेल कहाँ से कहाँ तक चलाई गई थी, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है दोस्तों। जो एक कोविड के समय में दोस्तों चलाई गई थी ट्रेन, कोविड के समय में ऑक्सीजन एक्सप्रेस ट्रेन चलाई गई थी, ओ टू एक्सप्रेस ट्रेन, वो कौन से कौन से प्लेट मतलब कहाँ से कौन से स्टेट के बीच में चली थी, विशाखापट्टनम टू मुंबई, इस तरीके से। किसान रेल दोस्तों आपके कौन से बिहार से लेकर पश्चिम बंगाल तक, इस तरीके से आप सभी लोग तैयार कर लेना, ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आ सकते हैं। नहीं करोगे तो मुझे कमेंट्स कर देना, मैं करा दूंगा, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों आपको ग्वालियर से लेकर गोंडा तक, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है थर्टी टू, थर्टी टू में आपसे पूछा हुआ है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, राष्ट्रीय पर्यावरण प्रबंधन प्राधिकरण, राज्य पर्यावरण प्रबंधन अधिकरण को स्थापित करने के लिए, सॉरी, राष्ट्रीय पर्यावरण प्रबंधन अधिकरण एवं राज्य पर्यावरण प्रबंधन अधिकरण को स्थापित करने की अनुशंसा का प्रस्ताव किसने किया था? अच्छा क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है। इसका प्रस्ताव दोस्तों सुब्रमण्यम पैनल आया था, उन्होंने दोस्तों इसको क्या किया था, एक प्रस्ताव को पारित किया था। बाकी ऑप्शन हम नहीं पढ़ेंगे दोस्तों, डायरेक्टली क्वेश्चन को करते चलते हैं, ठीक है ना। सुब्रमण्यम पैनल ने किया था इसको। अब इसमें दोस्तों मतलब एक राष्ट्रीय पर्यावरण जो दोस्तों एक्ट आया था उन्नीस सौ छियासी में आया था, एक्ट की बात कर लेता हूँ।
ठीक है ना। राष्ट्रीय पर्यावरण की बात कर लेते हैं दोस्तों, तो आपके यहाँ पे दोस्तों अगर इंडिया की बात करी जाए तो इंडिया में मिलता है दोस्तों इंदिरा गांधी राष्ट्रीय पर्यावरण अवार्ड। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय पर्यावरण अवार्ड दिया जाता है हमारे इंडिया में। और दोस्तों वर्ल्ड में दोस्तों फेमस है ग्रीन, ग्रीन अवार्ड के नाम से, ठीक है भाई, ग्रीन अवार्ड के नाम से फेमस है। और हमारे यहाँ पे दोस्तों Indira Gandhi environment award, IG, इस तरीके से तैयार कर सकते हो, इंदिरा गांधी एनवायरमेंट अवार्ड उन्नीस सौ सतासी में दोस्तों इसकी स्टार्टिंग की गई थी, ठीक है ना। जो जो मेरे को पता है मैं आपको बताने की पूरी कोशिश करूंगा। और ग्रीन अवार्ड जो है पर्यावरण का दोस्तों जो दिया जाता है, ये हमारे छह कॉन्टिनेंट है जितने भी हमारे दोस्तों उनके बिहाफ पे दिया जाता है, ये जो देते हैं दोस्तों, ठीक है ना, छह महाद्वीपों के हिसाब से जो जो कार्यकर्ता होते हैं हर कॉन्टिनेंट के, उनको दिया जाता है दोस्तों ग्रीन अवार्ड। अब की बार जो दोस्तों दो हज़ार बाईस में दिया गया है, ये इस तरीके की अगर बात आपसे पूछ ली जाए ग्रीन अवार्ड की दो हज़ार बाईस में दोस्तों किस किस को दिया गया, मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं। देखिएगा दोस्तों, <clears throat> Alex Lucy Tonte, Alex Lucy Tonte, ठीक है ना, एक तो व्यक्ति है जिनको दिया गया है दोस्तों। दूसरे व्यक्ति कौन है? दूसरे व्यक्ति है दोस्तों अलेक्जेंडर नोवरेज। एक तो ये तो इजी नाम है, अलेक्जेंडर नोवरेज, ठीक है ना। तो ये तैयार कर लोगे आप सभी लोग, बिल्कुल इजी सा था। एलेक्स ल्यूसी टोंटे, इनका नाम है ल्यूसी टोंटे और अलेक्जेंडर नोवरेज। तो दो हज़ार बाईस में दोस्तों, मई दो हज़ार बाईस में इन लोगों को दिया गया है ग्रीन अवार्ड जो दिया गया है दोस्तों आपका पर्यावरण से रिलेटेड है। और ग्रीन अवार्ड की दोस्तों फाउंडर थे अमेरिका के दोस्तों थे, अमेरिका के, अमेरिका के थे दोस्तों ये व्यक्ति, उनका नाम था दोस्तों रिचर्ड, रिचर्ड नहीं यार, थोड़ा सा कोई नहीं, रिचर्ड, चर्ड, रिचर्ड, इस तरीके से दोस्तों इनका नाम था रिचर्ड गोल्डमैन, ठीक है भाई, गोल्डमैन। इन्होंने दोस्तों इसको, इसकी शुरुआत की थी नाइनटीन एटी नाइन में। ग्रीन अवार्ड जो दिया जाता है दोस्तों आपका पर्यावरण से रिलेटेड जो अवार्ड है, इसकी शुरुआत करी थी दोस्तों अमेरिका से और नाइनटीन एटी नाइन में हुई थी, रिचर्ड गोल्डमैन ने करी थी। दो हज़ार बाईस में दोस्तों इन व्यक्ति को मिल चुका है <laughs> एलेक्स ल्यूसी टॉन्टे और दोस्तों अलेक्जेंडर नोवरेज। आगे चलें दोस्तों, आगे अगला अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है थर्टी थ्री, पचास क्वेश्चन करेंगे दोस्तों, पेशेंस रखो। अभी हाल ही फिलहाल में दोस्तों भारत ने नेपाल को उनहत्तर मिलियन रुपए की सहायता देने का प्रस्ताव किया था, तो ये क्वेश्चन तो खत्म हो गया क्योंकि उस टाइम का क्वेश्चन है। अब हम करते हैं दोस्तों किसकी बात, अपना एक क्वेश्चन लेके आते हैं, इसी में दोस्तों बात कर लेता है, ठीक है। अभी हाल ही फिलहाल में दोस्तों आपकी एक ब्रह्मोस मिसाइल थी, ब्रह्मोस मिसाइल, ठीक है भाई, ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है, सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है दोस्तों आपकी, ठीक है ना। इसको क्या किया गया है दोस्तों, एक कंट्री है जिन्होंने दोस्तों इसको खरीदने के लिए एक प्रस्ताव किया था, वो कौन सी कंट्री है, ये क्वेश्चन आपसे मैं पूछना चाह रहा था। सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है, कौन सी कंट्री ऐसी जो दोस्तों भारत से खरीदेगी, ठीक है ना, खरीदा नहीं अभी तक पर खरीदेगी, इसके लिए प्रस्ताव आया था, वो कौन सी कंट्री आपको बताना है, ठीक है ना। ये क्वेश्चन तो आपके लिए हो गया। अब दोस्तों ब्रह्मोस की बात कर लेते हैं। ब्रह्मोस दोस्तों भारत और दोस्तों क्या रूस ने मिलकर दोस्तों इसको तैयार किया है, ये मिसाइल है दोस्तों। और ये जो मिसाइल है दोस्तों आपके कौन से, आपके Sukhoi M K third, Sukhoi thirty M K first, M K first में इसका यूज किया जा रहा है ब्रह्मोस मिसाइल का, ठीक है ना, यानी कि कौन से विमान में। और इसकी जो रेंज है ना दोस्तों वो 500 से लेके 800 किलोमीटर तक है। जो वर्तमान में आई है दोस्तों उसकी नई जो ब्रह्मोस मिसाइल आई है उसकी 800 किलोमीटर रेंज है, और जो दोस्तों ओल्डेस्ट है इसकी 500 किलोमीटर रेंज है, ठीक है ना। आगे सुन में सब चीज, 2001 में दोस्तों इसका सबसे पहला परीक्षण किया गया था ब्रह्मोस मिसाइल का। तो जितना भी मेरे को लगा मैंने आपको बताने की कोशिश करी। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है मैथ का, क्वेश्चन नंबर 34, और इसका आंसर मुझे कमेंट्स कर देना कौन सा ऐसा कंट्री जिन्होंने दोस्तों प्रस्ताव किया था कि हम इसको खरीदेंगे। चक्रवृद्धि ब्याज पर दोस्तों एक रकम है, 15 वर्ष में दोस्तों अपने आप को दुगना कर लेती है, तो कितने वर्षों में 8 गुना हो जाएगी। अच्छा क्वेश्चन है, बहुत इजी क्वेश्चन है, सीआई के बेसिस पर है, सीआई के बेसिस पर। देखिएगा कोई अगर दोस्तों एक अमाउंट है वो 15 साल में कितना हो जा रहा है, 2 गुना हो जा रहा है, तो कितने वर्षों में दोस्तों वो 8 गुना हो जाएगा। अगर मैं दोस्तों एक स्ट्रक्चर वे में बताने की पूरी कोशिश करूं, देखना जरा ध्यान से, तो उससे अगले साल में दोस्तों वो 2 गुना यानी कि 4 गुना हो जाएगा, उससे अगले साल में दोस्तों 2 गुना यानी कि दोस्तों 8 गुना हो जाएगा। तो कितने सालों में हो रहा है दोस्तों, 15 साल में ये भी होगा, 15 साल में ये भी होगा, तो टोटल कितना होगा दोस्तों, 45 साल नहीं हो गए। बताओ इससे इजी क्या हो सकता है इसका। हाँ भाई आगे सुन में, तो आगे चलो, इसी बात पे चलो, बस वेट अ सेकंड, थोड़ा सा ये मुझे लग रहा है कि क्या हो गया भाई, कोई नहीं आराम से, ये माउस प्रॉब्लम कर रहा है क्या, नहीं चलो कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 35 आपकी स्क्रीन पर है, इसका आंसर मुझे आप सभी लोग कमेंट्स करेंगे। स्टील का एक यौगिक है, लोहे और कार्बन का अनुपात उसमें दोस्तों 3:4, एक यौगिक है दोस्तों, एक कंपाउंड है, उसमें दोस्तों आपका किसका, लोहे का और दोस्तों कार्बन का अनुपात दे रखा है दोस्तों 3:4। चलो भाई यहाँ तक हो गया। यदि दोस्तों यौगिक में 120 किलोग्राम दोस्तों लोहा डाला गया है, तो मैं इसको इस तरीके से ना मत करो भाई आप सभी लोगों को, मैं एक आपका जो बेसिक होता है मैं उसके हिसाब से बताने की कोशिश करता हूँ। 3:4 है, इसको एक्स मानो, इसको एक्स मानो, ठीक है ना। ये दोस्तों आपका लोहा है, ये दोस्तों आपका क्या है, कार्बन है। इसमें दोस्तों आपसे मिला दिया जा रहा है, क्या रहा है, 120 किलोग्राम अगर यौगिक में लोहा मिला दिया जाए तो उसका अनुपात हो जाता है दोस्तों 5:4। बताओ इसमें कोई प्रॉब्लम है तो आप सभी लोगों को कोई नहीं होगी, कहीं से कहीं तक नहीं होगी। तो करते हैं दोस्तों बारह एक्स इक्वल टू दोस्तों आपका हो जाएगा कितना, 480।
ठीक है ना, इसको मैं मिटा दे रहा हूँ वन को, क्योंकि ये चार सौ अस्सी बारह चौक अड़तालीस, ठीक है ना, और ये हो जाएगा दोस्तों आपका बीस एक्स। एक्स की वैल्यू यहाँ से दोस्तों आपकी आ जाएगी आठ छिंग अड़तालीस साठ, तो साठ की मल्टीप्लाई जब आप तीन में करोगे दोस्तों आपका हो जाएगा एक सौ अस्सी किलो, साठ गुना तीन, ठीक है। प्रारंभिक की पूछा हुआ है, लोहे की प्रारंभिक मात्रा प्रारंभिक में तीन एक्स थी, ठीक है ना, तो जब इसमें साठ गुना तीन करोगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों आपका एक सौ अस्सी किलो। आगे समझ में आगे चलते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के संदर्भ में एसडीआर का तात्पर्य क्या है दोस्तों? ये इसकी वर्चुअली आपकी जो होती है दोस्तों एक करेंसी है, किसकी? आईएमएफ की, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की। और ये दोस्तों आपका कौन सा एक एकल आहरण अधिकार है या फिर डूबत, डूबत नहीं है भैया, विशेष या फिर दोस्तों स्पेशल है, तो ये ना तो एकल है दोस्तों आपकी स्पेशल ड्रॉइंग राइट्स है, ठीक है ना, विशेष आहरण अधिकार है, ठीक है ना, एसडीआर, ठीक है भाई, बताओ सभी के सभी। आगे समझ में एसडीआर स्पेशल ड्रॉइंग राइट्स, मुद्रा है आईएमएफ। आईएमएफ किसकी दोस्तों एक संस्था है, यूएन की है, यूनाइटेड नेशन की। इसकी स्थापना होती है दोस्तों 1945 में इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की, ठीक है। और इसकी जो दोस्तों ऑफिशियल लैंग्वेज है वो दोस्तों इंग्लिश है। 190 अप्रोक्सीमेट कंट्री इसमें दोस्तों बिलोंग्स कर रही हैं इस टाइम पे। और इसके जो दोस्तों चेयरमैन है दोस्तों वो है कौन? क्रिस्टालिना जॉर्जीवा, क्रिस्टालिना ऐसे कुछ करके है नाम उनका, क्रिस्टालिना जॉर्जीवा। ऑप्शन देखे तो आप लगे लगा ही दोगे ना, जॉर्जीवा, ठीक है, जॉर्जीवा। और भारत की दोस्तों, भारत और अमेरिका की दोस्तों एक मात्र महिला थी गीता गोपीनाथ, डिप्टी चेयरमैन गीता गोपीनाथ, वो I F I M F में ही है, गीता गोपीनाथ, ठीक है भाई, नाथ, चलो कोई नहीं, समझ गए आप सभी लोग, ठीक है, कोई दिक्कत? आगे चलें। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, उत्तरी ध्रुव पर भारतीय रिसर्च स्टेशन का क्या नाम है? हमारे दोस्तों दोस्तों तीन स्टेशन है, तीनों के नाम इसमें दे रखा है, दक्षिणी गंगोत्री, मैत्री, हिमाद्री। उत्तरी ध्रुव की बात कर रहे हैं तो उत्तरी ध्रुव में दोस्तों आपका कहलाएगा हिमाद्री, ठीक है ना, बहुत इजी है, ज्यादा कुछ नहीं है। दक्षिण में दोस्तों आपका दक्षिण गंगोत्री, ठीक है। आगे समझ में चलें, आगे चलें तो इस क्वेश्चन का आंसर मैं आपको बता दूं दोस्तों, इसका होगा हिमाद्री, ठीक है भाई, इस क्वेश्चन का आपका आंसर रहने वाला है हिमाद्री। और इस वाले का दोस्तों आपका एसडीआर विशेष आहरण अधिकार। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है थर्टी एट, थर्टी एट में क्या पूछा हुआ है आपसे, निम्नलिखित में से कौन सा सर्व डाटा तम, एक एलिमेंट्स को दोस्तों निम्नतम से विशालतम के रूप में यानी कि असेंडिंग ऑर्डर में करता है। कौन सा ऐसा डाटा है दोस्तों जो एक न्यूनतम से लेकर विशालतम के रूप में क्रम में रखता है, यानी कि असेंडिंग ऑर्डर में। Character file record database, character record field file database, field तो नहीं आने का भाई इसमें मेरे हिसाब से, क्योंकि फाइल के ही बन, फाइल के बाद में दोस्तों डाटाबेस आता है, इतना तो कंफर्म है। फाइल के ही बाद में डाटाबेस आएगा, फाइल के ही बाद में डाटाबेस आएगा, फील्ड के बाद में डाटाबेस नहीं आएगा, क्योंकि फाइलों का मिलकर ही दोस्तों एक क्या बनता है हमारा डाटाबेस तैयार होता है। अब देखते हैं दोस्तों फाइल, बिल्कुल क्या bit byte character record field, ये तो खत्म हो गया। बिट बाइट, बिट के बाद में ये character record field file database, चलो कोई बात नहीं, इससे कोई मतलब नहीं है। Character field record file database, थोड़ा सा मैं इसको इरेज कर देता हूँ क्योंकि इससे आपको थोड़ा सा एक ये भी नहीं है और आपका दोस्तों ये भी नहीं है, ठीक है ना। Character record field file database, character record, character के दोस्तों, कैरेक्टर के बाद में दोस्तों आपका रिकॉर्ड होगा। मेरे हिसाब से आपका ऑप्शन नंबर टू भी मेरे नहीं होगा क्योंकि फाइल के बाद में डाटाबेस, ये तो मेरे को कंफर्म है। और जो फाइल तैयार होती है दोस्तों वो रिकॉर्ड के बिहाफ पे होती है, ना कि दोस्तों फील्ड के बिहाफ पे होती है, ठीक है। और रिकॉर्ड जो होता है दोस्तों वो फील्ड के बिहाफ पे तैयार होता होगा, ये मेरे को कंफर्म नहीं है, बट जो मैं आपको दोस्तों एक अपना एक एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, जो फाइल तैयार होती है वो रिकॉर्ड के बिहाफ पे तैयार होती है। मेरे हिसाब से इसका ऑप्शन नंबर थर्ड ही इसका आंसर होना चाहिए, ठीक है। एक बार से हम देखते हैं जो भी इसका आंसर होगा, बट कोई नहीं, बिल्कुल थर्ड ही ऑप्शन इसका आंसर है, ठीक है भाई, ऑप्शन नंबर थर्ड इसका आंसर है। बहुत अच्छा क्वेश्चन था, मैंने आपको बताने की कोशिश करी। डाटाबेस जो तैयार होता है दोस्तों वो कलेक्टिंग ऑफ फाइल से रिलेटेड है, कलेक्शन ऑफ फाइल से, और जो फाइल तैयार होती है तो कलेक्शन ऑफ रिकॉर्ड से। बस ये याद कर लेना, बाकी दोस्तों आपका ऑप्शन किस तरीके का एग्जाम में आ जाए वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगला क्वेश्चन आपका दोस्तों ये भी कंप्यूटर से रिलेटेड है और ये वाला भी कंप्यूटर से ही रिलेटेड है, ठीक है। तो एसक्यूएल, एसक्यूएल जो है दोस्तों एक आपकी क्या कहलाती है, एक लैंग्वेज है। एसक्यूएल क्या है दोस्तों, आपकी एक लैंग्वेज है, structured query language, structured query language, S T R U C T U R E D, structured query language, ठीक है ना भाई। इसमें दोस्तों हम एज जो एज क्लाउज का यूज करते हैं वो किसके लिए करते हैं ये मेरे को पता है, मैं आपको बताने की पूरी कोशिश करूंगा। एज क्लाउज का यूज करते हैं दोस्तों, आप एक कोई भी एक टेबल है, आप उस टेबल का दोस्तों एक नाम जो है ना उसको क्या करना चाह रहे हैं, रीनेम करना चाह रहे हैं। रीनेम के लिए दोस्तों हम इसका यूज करते हैं एसक्यूएल लैंग्वेज में दोस्तों एज क्लाउज का, यानी कि रीनेम परिचालन में, ठीक है। समझ में आया क्या नहीं? मान के चलिए दोस्तों एक टेबल है, उस टेबल में आपको कोई भी एक नया नाम या फिर दोस्तों ऐड करना है, असाइन करना है, रिप्लेस करना है, तो इस तरीके से हम यूज करते हैं दोस्तों कि इसका एज क्लाउज का, ठीक है ना। आपने देखा होगा दोस्तों सेव एज कंप्यूटर में, तो वो एज क्लाउज ये दोस्तों वही है, उसी फाइल का दोस्तों कोई नया नाम या ऐड करना या दोस्तों दूसरा नाम रखना, सेव एज एसक्यूएल लैंग्वेज में। समझ में आ गया होगा इजी से, जो मेरे को पता है मैं आपको बताने की पूरी कोशिश करूंगा। सीएमएम स्तर में एक होते हैं, ये सीएमएम मेरे को पत, नहीं पता है, सीएमएम देख लेना गूगल करके जाके, ठीक है भाई। छोड़ता हूं मैं इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर 14 आपकी स्क्रीन पर जो था। क्वेश्चन नंबर 41 की बात कर लेते हैं। अच्छा क्वेश्चन है ये, आया अपने फील्ड का क्वेश्चन।
दस मीटर भुजा वाले एक वर्गाकार मैदान के किनारे पर एक घोड़े को सात मीटर लंबी रस्सी से बांधा गया। वर्गाकार मैदान का न्यूनतम संभावित क्षेत्र जो बच गया है चरने से। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। एक स्क्वायर टाइप का एक आपका मैदान है, दस दस मीटर की उसकी साइडें हैं, ठीक है ना। एक कोने पर दोस्तों एक घोड़ा बाँध दिया है जिसकी दोस्तों रेडियस सात मीटर है। सात मीटर के हिसाब से चला जाए दोस्तों तो मैं आपको बताऊँगा, बस थोड़ा सा पेशेंस रखो। सात मीटर की उसकी रेडियस है। समझ गया मैं इस क्वेश्चन को किस तरीके से करना है। तो ये दोस्तों आपका बन गया क्या, एक चतुर्थांश। अगर दोस्तों बात करें तो एक सर्कल नहीं बन जाएगा ये सर्कल। जब एक सर्कल बन जाएगा तो उस चतुर्थांश का एरिया निकालो और इस वर्ग के क्षेत्रफल में से घटा दो। वर्ग का क्षेत्रफल होगा सीधा सीधा सौ, सौ मीटर का स्क्वायर। अब निकालना है मैं दोस्तों इस चतुर्थांश का क्षेत्रफल, यानी कि इस वाले का। वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर हो जाएगा दोस्तों आपका, यानी कि पाई की वैल्यू बाईस बटे सात गुना उनचास, तो ये हो गया दोस्तों आपका बाईस सत्ते एक सौ चौवन। एक सौ चौवन का दोस्तों आप एक चौथाई निकाल लो, वो हो जाएगा दोस्तों आपका क्या, एक चतुर्थांश। कितना आ जाएगा दोस्तों आपका, चार तिया बारह, दो चार तिया बारह, तीन चार अट्ठे बत्तीस, ठीक है ना, चार पंजे बीस। सौ में से अड़तीस पॉइंट पाँच जब आप घटाओगे तो दोस्तों इसका आंसर आ जाएगा। इसका आंसर मेरे हिसाब से दस में से पाँच गए पाँच, नौ में से आठ गया एक, तो एक पॉइंट पाँच यानी कि इकसठ पॉइंट पाँच। बाकी घटाने की जरूरत नहीं है क्योंकि दोस्तों हमें करना है एग्जाम को अपने टाइम सेविंग बचाकर, ठीक है ना। आगे समझ में किस तरीके से किया, एरिया निकालना है और उस एरिया को उस एरिया में से घटा देना है। जो बचा हुआ मैदान था उसका हमारे पास में पता लग गया कि कितना बच गया था एरिया। ये वाला वो एरिया है जो बच गया खाने से, क्योंकि दोस्तों वो घोड़ा बस केवल यहाँ से यहाँ तक ही तो राउंड ऑफ कर पाएगा। हाँ भाई समझ में आया नहीं? तो चलो आगे चल ले रहे हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है फोर्टी टू, बहुत अच्छा क्वेश्चन है फोर्टी टू। देखते हैं कितने स्टूडेंट इसको करते हैं। चलो भाई करो, बस एक सेकंड में थोड़ा सा बोल रहा हूँ कंटिन्यू, थोड़ा सा तो भाई है नहीं। <clears throat> अनिल, अभय और दोस्तों क्या संजय एक कार्य को दस, पंद्रह और बारह दिनों में पूर्ण कर लेते हैं। अनिल, अभय, संजय किसी काम को दोस्तों वे कर रहे हैं तो दोस्तों ये कर रहा है कितने दिन में, दस, बारह, पंद्रह, तो उसका अरे कोई बात नहीं, तो इसका जो दोस्तों वो आएगा निकल के एलसीएम वो आ जाएगा साठ, तो दस छिंग साठ, बारह पंजे साठ, पंद्रह चौके साठ, ठीक है। एक काम को चार दिन में करेंगे, छह दिन में, पाँच दिन में, जो भी है। सभी ने एक साथ कार्य करना शुरू करा और दोस्तों अनिल जो है ना दो दिन कार्य करके चला गया। केवल अनिल की बात करें दोस्तों तो दो दिन में कितना काम कर लेगा और छह के हिसाब से बारह काम कर लेगा। साठ में से बारह घटाए दोस्तों, बचा हुआ काम कितना बचा अड़तालीस, जो कर रहे होंगे दोस्तों अभय और संजय, ठीक है। अब आगे क्या दे रखा है दोस्तों, कार्य पूरा होने से तीन दिन पहले अभय भी निकल गया।
काम पूरा होने से तीन दिन पहले वाली दोस्तों अगर इस तरीके का आपके एग्जाम में क्वेश्चन आए तो उस काम को आप इंक्लूड कर लो, ठीक है ना, उसको निकालो मत, उसको ऐड कर लो। जो चला गया चला गया उसे तो निकाल दो, बट जो कह रहा ना कि पहले चला गया, काम कर, पूरा होने से पहले निकल गया, तो आपको ऐसे क्वेश्चन को दोस्तों ऐड कर लेना। अगर दोस्तों मैं आपको बात करूं, अभय की बात कर लेना, अभय की, अभय की बात कर लें तो दोस्तों तीन दिन बाद, तीन पंजे पंद्रह, पंद्रह काम दोस्तों ऐसा है जो दोस्तों काम पूरा होने से पहले निकल लिए। तो मैं इसमें दोस्तों अगर पैंतालीस में पंद्रह जोड़ दो तो ये हो जाए दोस्तों तिरसठ। तो तिरसठ काम जो है ना दोस्तों वो कौन कौन कर रहे होंगे? अनिल तो जा चुका है ना भाई, अनिल तो जा चुका है, तो कुल मिला के दोस्तों संजय और अभय तो कर रहे होंगे। तो कितनी एफिशिएंसी से कर रहे होंगे? नौ की एफिशिएंसी से कर रहे होंगे, नौ सत्तर तिरसठ यानी कि सात आ जाएगा इसका आंसर। बताओ कोई प्रॉब्लम है तो? हाँ भाई कोई प्रॉब्लम है क्या? नहीं है ना, तो मेरे हिसाब से नहीं है। जब आप इसको करोगे दोस्तों इस तरीके से तो आपका आंसर एकदम जबरदस्त आएगा, ठीक है, तिरसठ। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, क्वेश्चन नंबर 43, फिजिक्स से रिलेटेड आपका क्वेश्चन आ चुका है। अच्छा क्वेश्चन है। पानी से हटाए जाने पर दाढ़ी के बनाने वाले ब्रश के बाल आपस में चिपकने लगते हैं, किसके कारण चिपकने लगते हैं? कोई घर्षण होता है? बिल्कुल भी नहीं होता। प्रत्यास्थता होती है? नहीं। श्यानता भी नहीं होती। पृष्ठ तनाव के कारण। ऑप्शन नंबर इसका आंसर होगा दोस्तों आपका, पृष्ठ तनाव के कारण ये आपस में चिपकने लगते हैं। ऑप्शन नंबर एक। इस सेकंड पे क्यों लग गया कम वक्त, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, फोल्डिंग पेपर फोल्डिंग का क्वेश्चन है, और मैं इसको दोस्तों आपको इंग्लिश में और हिंदी में दोनों में रीड आउट कराऊंगा क्योंकि ये क्वेश्चन आपका कंप्लीटली इस तरीके से है। तो ये दोस्तों आपका पेपर फोल्डिंग वाला क्वेश्चन था, आप सभी लोगों ने देखा, और आप इसको मुझे आंसर कमेंट्स करेंगे फास्ट। वैसे इसका आंसर बहुत ईजी होता है, आप सभी लोग इनको कर लोगे 44 और 45, ठीक है ना। ये देखिएगा दोस्तों, जब आप इसको इस तरीके से, पहले तो इन्होंने हाफ तरीके से मोड़ा, फिर इस तरीके से मोड़ दिया, तो ये यहाँ पे आगे आकर फिर आप दोस्तों इस तरीके से खोलोगे, पहले यहाँ पे खोलोगे फिर वापस ऐसे जाओगे, तो इस तरीके से खोलते खोलते हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर एक, क्योंकि दोस्तों ये यहाँ से कटा हुआ है, ऐसे इसमें कोई सा भी ऑप्शन नहीं है जो कोनों पे से कटा हुआ है, ये तिकोना हो ही नहीं सकता। सेम इसी में है दोस्तों, आप सभी लोग पैटर्न को फॉलो करो, आप इसका आंसर मुझे कर सकते हो, ठीक है भाई। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, मैं इसको वहीं ले जाता हूँ जहां पे चल रहे थे हम। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 46, 47, 48। अम्ल होता है दोस्तों आपका, एसिड क्या करता है दोस्तों, लिटमस और ज्ञान। ओहो, ये क्वेश्चन रीजनिंग का अच्छा क्वेश्चन है। चलो भाई लगाओ अपना तार्किक दिमाग और बताओ इसका आंसर क्या है। अम्ल क्या करता है दोस्तों, लिटमस को किस तरीके से फॉर्म में चेंज कर देता है, रेड में। तो मैं थोड़ा सा ऐसे लगा रहा हूं, अम्ल लिटमस को कर सकता है। एक अम्ल क्या करता है, यानी कि लिटमस पेपर पे हम अम्ल को क्या करते हैं, एक परीक्षण कर सकते हैं, टेस्ट के भी आप पे ले सकते हैं। सीखना, सोचना, जलना, ज्ञान, जैसे एक थोड़ा सा ऐसे तो रिलेशन बनाओगे ना आप सभी लोग, तो इसी तरीके से। तो अम्ल जो है ना दोस्तों, इस पे क्या करेगा, टेस्ट करेगा, क्योंकि सीखना तो कुछ नहीं है, जलना भी कुछ नहीं है, सोचना भी कुछ नहीं है, तो ऐसे ज्ञान दोस्तों टेस्ट के भी आप, ठीक है ना।
आ गया, बहुत इजी था। ज्वालामुखी से निकलने वाले सबसे प्रचुर मात्रा में दोस्तों कौन सी गैस होती है? ज्वालामुखी जो होता है दोस्तों उससे जो निकलता है दोस्तों ये होता है क्रेटर। मैं आपको थोड़ा सा बता दूं ज्वालामुखी के बारे में। और यहाँ से जो निकल के दोस्तों ये लावा आता है जमीन पर, सॉरी ये लावा कहलाता है। और जब ये निकलता है दोस्तों ये कहलाता है मैग्मा, ठीक है भाई, मैग्मा, ये भैगमा लिखा गया कमबख्त, मैग्मा, ठीक है। इसके अंदर जो होता है दोस्तों जब ये निकलता है। भारत के दोस्तों दो ज्वालामुखी हैं जिनका नाम है दोस्तों, एक तो एक्टिव है, एक तो दोस्तों आपका, क्योंकि जो ज्वालामुखी होते हैं हमारे वो तीन टाइप के होते हैं, एक्टिव, डोरमेंट और दोस्तों आपका होता है क्या, एक तो एक्टिव होते हैं, डोरमेंट होते हैं, एग्जिस्ट होते हैं, यानी कि दोस्तों सक्रिय, सुसुप्त और मृत। एक्टिव में दोस्तों आपका है बैरन, ठीक है ना, और सुसुप्त यानी कि जो मृत ज्वालामुखी है वो दोस्तों आपका नारकोडम। और ये दोनों के दोनों दोस्तों आपके कहाँ पर, अंडमान निकोबार में है, बैरन और नारकोडम, ठीक है ना। जो मुझे लगा मैंने आपको बताने की पूरी कोशिश करी। ज्वालामुखी की बात कर रहे हैं दोस्तों, तो ऐसा कौन सा आपका एक कंट्री है या कॉन्टिनेंट है जिसमें एक भी ज्वालामुखी नहीं है? आपको मुझे क्वेश्चन आंसर कमेंट्स करना है, ठीक है। इसमें दोस्तों आपका जलवाष्प निकलती है, बिल्कुल निकलती है, हीलियम, कार्बन डाइऑक्साइड या फिर दोस्तों आपका सल्फर डाइऑक्साइड। तो जो प्रचुर मात्रा में निकलती है, एकदम अच्छी मात्रा में, तो जलवाष्प ही निकलेगी, ठीक है ना, ना कि दोस्तों आपकी ये निकलेगी, ना ही ये निकलेगी, ठीक है, जलवाष्प। क्वेश्चन नंबर 48 आपकी स्क्रीन पर है। कौन सी नदी ऐसी है जो बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती है? बहुत इजी क्वेश्चन है, आपको बताना है इसका आंसर। समानता, आ, समानता अगर मैं आपको बताऊं दोस्तों ये कौन से सागर में गिरती है? अरब सागर में, ना कि बंगाल की खाड़ी में। सैफ और दोस्तों आपका क्या हो जाएगा? साबरमती, मा फॉर माही, ना फॉर नर्मदा, ता फॉर ताप्ती, ये गिरती है ताप्ती। तो कुल मिला के दोस्तों आपका ताप्ती है जो बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती है। बंगाल की गोद में गंगा, इस तरीके से, या फिर इस तरीके कोई एक ट्रिक है, मेरे को कंफर्म याद नहीं है, आप सभी लोग देख लेना। बंगाल की गोद में गंगा ऐसी कुछ है, ठीक है ना। तो महानदी, माही, सॉरी महानदी तो आपके दोस्तों बंगाल की खाड़ी में गिरती है, यहाँ पे माही है, ये माही याद कर लेना, माही नदी जो आपके दोस्तों कच्छ के रण से निकलती हुई कहाँ गिरती है? अरब सागर में गिरती है। कावेरी और गोदावरी दोस्तों आपका ये होगा बंगाल की खाड़ी में ही गिरती है। तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों, मैं आपको बता दूं ताप्ती, ठीक है। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर है, ये याद कर लेना कौन कौन सी नदी कहाँ से निकलती है, उनका उद्गम और दोस्तों उनका एंड कहाँ पे होता है, ठीक है। फोर्टी नाइन और फिफ्टीन, हम यहीं तक ही करेंगे क्वेश्चन को, ज्यादा नहीं करने वाले हैं। बाकी दोस्तों हम नेक्स्ट वाले जो आपके एक अलग लेक्चर लेके आऊंगा उसमें करेंगे बाकी आगे के क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर उनचास, जब हम विश्व पर मानचित्र पर 15 डिग्री याम्योत्तर रेखा मानते हैं तो ग्रीनविच याम्योत्तर रेखा 0 डिग्री से शुरू करके पूरब की ओर गणना करते हैं तो इस याम्योत्तर रेखा के काल को हम पाते हैं दोस्तों। अगर मैं आपको बताऊं ये ग्रीनविच रेखा होती है दोस्तों आपकी, ठीक है, ग्रीनविच टाइम वाली रेखा जो होती है, अगर दोस्तों हम इधर की तरफ होता है आपका कौन सा, ईस्ट वेस्ट, ठीक है भाई। जब हम दोस्तों पूरब की तरफ चलते हैं ना, पूरब की साइड चलते हैं, तो दोस्तों ये टाइम क्या होता है, ईस्ट वेस्ट। पूरब की ओर गणना करते हैं ना दोस्तों, ये टाइम जो होता है ना क्या होता है, इंक्रीज होता है।
ठीक है। टाइम इंक्रीज होता है दोस्तों 180 डिग्री के भी आप पे हम चलते हैं। 180 डिग्री दोस्तों आपके क्या होती है, ग्रीनविच टाइम वाली रेखा होती है, और जब हम इधर से इधर जा रहे होते हैं टाइम बढ़ता है। अगर देखा जाए दोस्तों तो 180 डिग्री जो दोस्तों होता है आपका कितने 12 घंटों के अंतर के बराबर होता है, 12 घंटों के अंतर के बराबर होता है। अगर मैं ना आपको एक, एक, एक गजब बात बताता हूँ, जरा ध्यान से सुनना। अगर दोस्तों आपको एक बर्थडे बनाना हो ना, अपना बर्थडे बनाना हो, समझ रहे हो ना, जैसे बर्थडे बनाना है तुम्हें आपको अपना, तो क्या करोगे आप सभी लोग, अमेरिका और दोस्तों एशिया की बात कर लेते हैं, एशिया और अमेरिका, ठीक है, एक दिन का अंतर आ जाता है दोस्तों, आराम से एक दिन का अंतर आता है इन दोनों के बीच में। अगर दोस्तों आपका 15 अगस्त को बर्थडे, क्या बोल रहा हूँ, सॉरी, अगर दोस्तों आपका 1 जनवरी को बर्थडे है तो 1 जनवरी को अमेरिका में मनाओ दोस्तों, जब यहाँ पे आप आओगे तो 1 जनवरी यहाँ पे भी हो रहा होगा, ठीक है। आया समझ में जो मैं आपको बताने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ। तो 180 डिग्री 12 घंटे के बराबर दोस्तों, 15 डिग्री कितने घंटे के बराबर हो जाएगा, 1 घंटे के बराबर। तो 1 घंटे दोस्तों फास्ट होगा, 1 घंटे फास्ट होगा। ये इसका एक कॉन्सेप्ट था जो मुझे आपको बताना था, मैंने आपको बता दिया, 1 घंटा तेज, ठीक है ना। अगला दोस्तों क्वेश्चन आपका लास्ट क्वेश्चन इस सीरीज का दोस्तों मैं आपको करा रहा हूँ दोस्तों, 50 क्वेश्चन कराने की ठानी थी, वो हमने करा दी। एम आई सी आर की फुल फॉर्म क्या है, बहुत इजी सा क्वेश्चन है। Magnetic ink character reader, magnetic input character reader, magnetic ink character reader, medium ink character reader दोस्तों, या फिर मीडियम इनपुट कैरेक्टर रीडर। तो इसका आंसर मुझे आप सभी लोग कमेंट्स करो, क्या है इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 50 इजी क्वेश्चन है, इसका कमेंट्स में कर देना आंसर, ठीक है। लाइव सेशन के लिए मुझे टाइम बताओ, जैसे भी हो, जो भी लगता हो आपको, इवनिंग टाइम बताना फास्ट, ठीक है ना। कैसा लगा सेशन एक बार बता देना। fci में दोस्तों फॉर्म फिलअप कर लो, ठीक है ना। 6 तारीख से दोस्तों इसके फॉर्म आ चुके हैं, ठीक है ना। 500 रुपये इसकी फीस है, आप सभी लोग अपने अपने हिसाब से भर लेना, अपने जोन वाइज लोकेशन के हिसाब से आप सभी लोग इसको फॉर्म को फिलअप कर लो, ठीक है ना। कैसा लगा सेशन एक बार से हिट द लाइक, कमेंट्स कर देना, सजेशन दे देना, एडवाइस दे देना, जो भी हो दे देना, ठीक है ना। तो चलिए दोस्तों गुड बाय, मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में ऐसे इसी तरीके के उत्साह के साथ में इन्हीं क्वेश्चनों को करते हुए, ठीक है। Good bye.